हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके मैम इला क्रांति और आज मैं आप सभी प्यारे बच्चों के लिए लेकर के आई हूं मानव नेत्र तथा रंगबिरंगा संसार कक्षा दसवीं फिजिक्स का हमारा चैप्टर, जिसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग और मजेदार चीजें हम पढ़ने वाले हैं, जिसके बारे में हम बात करेंगे पूरे हमारे आज के ही इस वीडियो लेक्चर में, जिसमें ONE SHOT में मैं आप सभी बच्चों को जो है ये बहुत ही मजे मजेदार चैप्टर जो है पूरा करवाने वाली हूँ। तो भाई हाँ, हमारी आंखें मानव नेत्र, जिसकी वजह से आप अपनी इस इला मैम को देख पा रहे हो, इस पूरी दुनिया को देख पा रहे हो, इस खूबसूरत सी दुनिया को देख पा रहे हो, तो बिल्कुल इसका हम डिस्कशन आज अपने इस लेक्चर में करेंगे। बहुत ज्यादा मजा आने वाला है आप सभी बच्चों को। तो सबसे पहले तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों सभी जल्दी से आ जाओ, इस वीडियो को जल्दी से सारे दोस्तों को भेज दो, Instagram में, WhatsApp में, Telegram में, जहां जहां आपके दोस्त हैं सभी दोस्तों को, स्कूल के दोस्तों को, घर के दोस्तों को, सबके दोस्तों को आप लोगों को भेज देना है आज का ये वीडियो लेक्चर, जिसमें हम लोग पूरा ये चैप्टर एक ही सेशन में खत्म कर लेंगे। ठीक है, तो भाई जल्दी से जो बच्चे नए आए हैं हमारे इस चैनल पर, तो वीडियो हमारे इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें, ताकि आप लोगों को जो है क्लासेस की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। जो बच्चे इस वीडियो में आ चुके हैं फटाफट से इस वीडियो को लाइक करना ना भूले। और बिल्कुल इसी के साथ मैं इस चैप्टर को शुरू करती हूं, हमारा मानव नेत्र तथा रंगबिरंगा संसार। तो इस चैप्टर में सबसे पहले तो देख लो क्या क्या टॉपिक कवर करने वाले हो। आ, मानव नेत्र के बारे में तो है, ठीक है, पढ़ना है। समंजन क्षमता मतलब किस तरह से हमारी आंखें एडजस्ट करके दूर और पास सभी वस्तुओं को जो है बहुत ही क्लियरली देख पाती है, तो इस बात को हम लोग समझेंगे यहाँ पर। दृष्टि दोष और उनका संशोधन, जैसे कि आपकी मैम यहाँ पर चश्मा लगाई हुई है, बिल्कुल आप लोगों को पढ़ा रही है चश्मा लगा करके, और मेरे स्टूडेंट्स, प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स में भी हो सकता है कि कोई बच्चा बिल्कुल मेरी तरह ही चश्मिश हो। क्यों भाई, है क्या कोई? जल्दी से कमेंट करके बताओ, कोई है क्या अपनी मैम की तरह चश्मिश? ठीक है, तो बिल्कुल वहां पर होता क्या है, हमारी दृष्टि में दोष उत्पन्न हो चुका है, जिसका संशोधन के लिए हम ये क्या करते हैं, ये ग्लासेस हम अपनी आंखों पे लगा कर रखते हैं, जिससे हम लोगों को क्लियर जो है दिखाई दे पाता है। और प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन हम पढ़ने वाले हैं, तो बिल्कुल आप लोगों ने इसके पहले प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन चैप्टर पढ़ने के बाद आप human eye चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो वहां पर आप लोगों ने जो है प्रकाश के अपवर्तन के बारे में तो पढ़ा ही होगा, पर प्रिज्म में क्या, प्रिज्म में कैसे होता है, क्या होता है, पढ़ेंगे हम, डिटेल में बात करेंगे। इसके बाद कांच के प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश का विक्षेपण, इंद्रधनुष और वायुमंडलीय अपवर्तन, तारों का टिमटिमाना और बिल्कुल तारों का मतलब जो है प्रकाश का प्रकीर्णन, ये सारी चीजें जो है हम लोग इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, चलो तो फाइनली हम शुरू करते हैं। क्या सभी बच्चे रेडी हैं बिल्कुल अपने नेत्रों के बारे में जानने के लिए, मानव नेत्र के बारे में जानने के लिए? बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से मैं आप लोगों को आज के इस क्लास में बता रही हूँ, बहुत ही आसान करके मैं आप लोगों को बताऊंगी, बिल्कुल एक बार में ही आप लोगों को याद हो जाएगा। और जब आप परीक्षा में आपको ये सवाल आएगा तो बिल्कुल आप याद करोगे इस वीडियो को और वहां पर आसानी से फटाफट फटाफट सारे आंसर जो है आप लोग लिख डालोगे। ठीक है, तो भाई देखो, इसके पहले जब आप लोगों ने प्रकाश वाला जो चैप्टर पढ़ा था अपवर्तन परावर्तन का, तो वहां पे आप लोगों ने अपवर्तन में बहुत सारे कॉन्सेप्ट पढ़े होंगे। कुछ लेंस के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, उत्तल लेंस, अवतल लेंस, इस तरह के लेंसों के बारे में पढ़ा होगा। तो बिल्कुल जो आपकी मानव नेत्र, हमारे मानव नेत्र की जो आंखें हैं बिल्कुल वो भी जो है लेंसों के कारण ही जो है वर्क कर पाती है, कार्य कर पाती है। और हमारी आंखों में भगवान ने हम लोगों को प्राकृतिक तौर पर एक ऐसा लेंस दे, दे कर कर रखा है जो पास की दूर पा, दूर की वस्तु, पास की वस्तु, कहीं पर भी की वस्तु को जो है बहुत ही क्लियर रूप से, बहुत ही खूबसूरत तरीके से देख पाती है। जैसे कि आपने जो है वीडियो कैमरा जरूर देखा होगा और बिल्कुल वीडियो कैमरा के माध्यम से ही मैं कैप्चर होकर आप लोगों के मोबाइल फोन पर, स्क्रीन पर मैं आप लोगों के सामने दिख पा रही हूं। तो बिल्कुल ये जादू आप लोगों के आ, मतलब जो नेत्र है उसी की संरचना के आधार पर जो है कैमरे का जो निर्माण किया गया, तो बिल्कुल कैमरे में जैसा लेंस होता है उसी तरीके से हमारे आंखों पर भी लेंस होता है और इन लेंस की वजह से ही हम लोग क्या कर पाते हैं, क्लियरली देख पाते हैं। और 546, 546 मेगापिक्सल जो है हमारे आंखों का मतलब क्लैरिटी होता है। जैसे कि आप लोग मोबाइल खरीदते होगे, ठीक है, तो बिल्कुल जब आप लोग क्या करते होगे, मोबाइल खरीदते होगे तो मोबाइल में ये चेक करते होगे कि भाई इसका कैमरा जो है कितना मेगापिक्सल का है, करते हो कि नहीं करते हो? वैसे आजकल तो सभी बच्चे बिल्कुल मम्मी पापा को जिद करते हैं, भाई मुझे फोन चाहिए मम्मी, अच्छा वाला फोन चाहिए पापा। तो बिल्कुल आप में से भी कोई बच्चे होगे और बिल्कुल मोबाइल का कीड़ा होते हो आप लोग, पर जितना जरूरी है उतना ही इस्तेमाल करना चाहिए फोन का, आंखों को बचा कर रखना चाहिए। आज हम मानव नेत्र के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो आपके मैम इतना तो ज्ञान दे ही देगी आपको। वैसे आप बोलोगे कि अरे यार मैम रोज मम्मी पापा से तो यही ज्ञान सुनते हैं, चलो आप कुछ और बता दो। तो बिल्कुल मैं कुछ और बताऊंगी, पर फिर भी इस बात का ख्याल रखना है, आप लोग अपने आंखों का ख्याल रखो। ऑनलाइन क्लासेस देखते हो आप लोग, पढ़ाई करते हो पूरे समय, तो बिल्कुल इसका ख्याल रखते हुए, हाँ अब आज जब आप डिटेल में पढ़ लोगे ना मानव नेत्र के बारे में, तो डेफिनेटली आप जो है ख्याल रखना तो सीख ही जाओगे, क्योंकि आप लोगों को बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि कितना प्यारा, कितना खूबसूरत आपका जो आंख होता है। और बिल्कुल आंख ही जो है वो सबसे सॉफ्ट, मतलब कि कहना चाहिए कि सबसे सॉफ्ट जो हमारी बॉडी में जो होता है, जिसमें हल्का सा भी कचरा चला जाता है तो बिल्कुल हमारे आंखों से आंसू आ जाते हैं या हमारी आंखें लाल हो जाती है। तो सबसे सॉफ्ट जो हमारी बॉडी का पार्ट होता है वो हमारी आंखों की पुतलियां ही होती है, बिल्कुल ठीक है। तो बिल्कुल हम पढ़ने वाले हैं, पूरी चीज मैं आप लोगों को बताऊंगी, पर मैं आप लोगों को बता रही थी कि 546 मेगापिक्सल की क्लैरिटी का हमारा आंख होता है। तो भाई हमारे आंखों से सुंदर कोई ऐसा कैमरा नहीं है जिसमें इतनी क्लैरिटी से दिख पाए आप लोगों को, इतना क्लियर विजिबिलिटी, मतलब कि एकदम मतलब क्लियर दिख पाना, वो बिल्कुल हमारी आंखों में ही मौजूद है। कितना भी आप जो है कैमरे में फिल्टर लगा करके फोटो खिंचवा लो या खींच लो या देख लो, फोटो देख लो, पर जो आंखों से क्लैरिटी जो दिखती है ना, मतलब जो भगवान ने जो नेचुरली हम लोगों को बना करके दिया है ना, इससे खूबसूरत और कोई भी दुनिया का कोई कैमरा नहीं है। तो बिल्कुल आ, मतलब हम अपनी आंखों में पिक्चर्स ही कैप्चर करते हैं जिनको हम देख पाते हैं, जैसे कि आप हमें अभी देख पा रहे हो। तो बिल्कुल आप लोगों के सामने ये चित्र बना हुआ है, आप लोग देख पा रहे हो कि ये आंखों का जो मतलब आगे का हिस्सा होता है जहां से प्रकाश जो है अंदर जो है प्रवेश करता है हमारी आंखों में, और बिल्कुल हमारी आंखों में किस प्रकार से मतलब हम लोगों को ये चीजें क्लियरली दिख पाती है। तो इसकी पूरी संरचना हम बहुत ही डिटेल में आराम से पढ़ने वाले हैं। तो वन बाय वन करके हम पढ़ते जाते हैं। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि आ, सबसे शुरुआत में जो होता है वो आप लोगों का जो है आंखों का मतलब एक पतला सा झिल्ली जैसा रहता है, ठीक है। इसको मैं और भी इंटरेस्टिंग तरीके से, मजेदार तरीके से आप लोगों को समझाने वाली हूं। फिलहाल यहां पर तो आप डायग्राम देख रहे हैं, इसको एक बार मैं बता देती हूं, इसके आगे मैं आप लोगों को समझाऊंगी। क्या आप सभी रेडी हो? सभी बच्चे बहुत ही मजेदार तरीके से पढ़ने के लिए, नए अंदाज से पढ़ने के लिए, एक मजेदार सरल तरीके से, सरल ढंग से पढ़ने के लिए सभी बच्चे अगर रेडी हो तो जल्दी से सारे बच्चे थम्स अप दिखाएंगे वीडियो में। जल्दी से वीडियो के कमेंट्स में सब बच्चे थम्स अप का जो है साइन लिख करके भेजेंगे अगर आप रेडी हो तो। बिल्कुल मैं शुरू कर रही हूँ, ठीक है। तो हम यहाँ पर मतलब बिल्कुल फोकस करके देख रहे हैं और यहाँ पर जो पतली सी सामने की झिल्ली रहती है, ये झिल्ली आप लोगों की कॉर्निया कहलाती है। बिल्कुल पानी की तरह पतली सी होती है और बिल्कुल इस उन्हीं से हमारे आंसू जो टपकते हैं, बिल्कुल आंसू कभी-कभी टपक जाते हैं, खुशी के आंसू या गम के आंसू, आंसू तो आ ही जाती है आखिरकार, क्यों भाई। तो बिल्कुल वो हमारी कॉर्निया पतली झिल्ली से ही होकर के आती है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि ये बीच का जो हिस्सा होता है ना, ये बीच का हिस्सा, ये परितारिका है यहाँ पर, और इसके अंदर जो है पुतली है। तो बिल्कुल आप अभी संरचना देख रहे हो, इसकी कार्यविधि क्रियाविधि मैं आप लोगों को पूरी समझाऊंगी। तो जैसे सबसे पहले आप लोगों को आएगा मानव नेत्र के बारे में लिखने के लिए, तो भाई उसका इंपॉर्टेंस थोड़ा बताना, जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को बताया पाँच मेगापिक्सल का मतलब क्लैरिटी होता है, बिल्कुल बहुत जरूरी होता है। इसकी सहायता से हम लोग जो है खूबसूरत सा संसार हम देख पाते हैं। तो एग्जाम में कैसे लिखना है ये भी मेरे को बताना अनिवार्य है, क्योंकि मेरे स्टूडेंट्स हो आप लोग की फिजिक्स की टीचर हूं मैं, ठीक है। तो इसकी कार्यविधि समझाने के साथ साथ आप समझते जाओ कि एग्जाम में लिखना कैसे है। तो एग्जाम में सबसे पहले आप लोगों को उसकी मतलब जरूरत बतानी है, थोड़ा सा उसके बारे में जो है आप लोगों को बिल्कुल तारीफें करनी है, जितनी तारीफ आप कर सकते हो। फिर हम बात करेंगे उसकी संरचना की। तो संरचना में आप लोगों को ये दोनों डायग्राम आप लोगों को बनाना है, जिसमें संरचना में पूरा रेखा चित्र नामांकित आप लोगों को बनाना होगा बिल्कुल इस तरह से। और इसके बाद ये जो रेखा चित्र है, ये पूरे आंख को अगर हम क्या कर दें, ये तो हम सामने से देख रहे हैं, अगर मैं इसको साइड से करके बीच से अगर मतलब कि बीच से अगर मतलब बिल्कुल कट करके अगर इसको मैं आप लोगों को दिखाऊं तो ये संरचना कैसी दिखेगी, यहाँ पे आप लोगों को दिखाया गया है। ये पतली झिल्ली के बारे में जो मैंने आप लोगों को बताया।
ये पतली झिल्ली जो सामने में है, ये कॉर्निया जो, जो काफी ज्यादा पतली और सबसे सॉफ्ट होता है, ये सबसे सॉफ्ट होता है। तो बिल्कुल इसीलिए मतलब आंखों को जो है बचा करके संभाल करके जो यूवी रेस पड़ती है मोबाइल की, लैपटॉप की, तो उनसे बचा करके रखना बहुत जरूरी है ताकि आप लोग जो है आ, मतलब कि आपकी आंखें जो है सुरक्षित रहे और बिल्कुल भी आप लोगों को आगे चल के परेशानी ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आगे का हिस्सा यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, कॉर्निया के बाद जो है आंखों की पुतली आप लोगों को दिखाई दे, ये परितारिका दिखाई दे रही है सेकंड नंबर में, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर में तो कॉर्निया के बारे में आपने एक्सप्लेन कर दोगे, आप फिर परितारिका के बारे में एक्सप्लेन करोगे। पहले तो इस तरह से डायग्राम आप लोग बना लोगे। इसके बाद जो बीच में पुतली का हिस्सा हो गया है और आ, मतलब कि यहाँ पर इस कॉर्निया के पीछे यहाँ पर जलीय हिस्सा होता है जहां पे द्रव भरा होता है, इसीलिए अगर हल्का सा भी कुछ होता है तो बिल्कुल हमारी आंखों से जो है आंसू जो है निकलने लगता है। और ये जो मांसपेशियां पीछे आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो है रेड कलर की हमारी मांसपेशियां होती है, ये बिल्कुल संरचना के बारे में बता रही हूँ, कार्यविधि में मैं आप लोगों को समझाऊंगी। फिर उसके बाद ये जो मांसपेशियों के बाद यहाँ पर क्या लगा हुआ है, यहाँ पर बिल्कुल अंदर में पूरी आंखों में क्या भरा रहता है, एक प्रकार का द्रव भरा होता है जिसको काचाभ द्रव कहते हैं, ठीक है। और काचाभ द्रव बिल्कुल, और आंखों के चारों तरफ इस तरह से रक्त पटल होते हैं जिसको रक्त वाहिनियां जो है यहाँ पर से बहती रहती है, आ, मतलब रक्त बहता रहता है। और यहाँ पर जो है साइड में बिल्कुल श्वेत पटल दिखाया गया है, ये आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर जो है श्वेत पटल दिखाया गया है, यहाँ पर दृष्टि पटल दिखाया गया है। और दृष्टि पटल का क्या काम होता है ये आप लोगों को मैं अभी बिल्कुल बताऊंगी, पर पहले आप लोग बिल्कुल इस तरीके से कॉपी में डायग्राम आप लोग बिल्कुल बना सकते हो। और यहाँ पर जो है अंदर में प्रकाश नाली नाड़ी, और यहाँ पर एक अंध बिंदु भी होता है, यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है पर बिल्कुल आप लोग लिख सकते हो। यहाँ पर जो है एक हिस्सा जो होता है अंध बिंदु होता है, जहां पर प्रकाश का कुछ भी जो है दिखाई नहीं देता, बनता नहीं है, बिल्कुल वहां पर अंधेरा छाया होता है बिल्कुल। तो अब इसको, इसकी कार्यविधि की ये आंख आंखों का जो संरचना हम लोगों ने पढ़ा, ये काम कैसे करती है, तो इसको समझने के लिए मैं आप सभी बच्चों के लिए लेकर के आई हूं। इस चीज को समझने के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग मैं वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आई हूं, तो बिल्कुल उसके माध्यम से हम देखेंगे। तो यहां पर ये खूबसूरत सा आंखों की जो संरचना मानव नेत्र के बारे में हम जो है देख सकते हैं बिल्कुल हमारे इस वीडियो में, ठीक है। तो जैसे कि ये जो है यहां पर बिल्कुल आप लोग देख पा रहे हो, जैसे कि मैंने आप लोगों को चित्र में दिखाया है, यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण ये आपकी आंखों का हिस्सा ज्ञानेंद्रिय है, जिसके द्वारा आप बहुत ही पूरी खूबसूरत दुनिया को आप यहाँ पर देख पा रहे हो, जो कि कैसा होता है, हल्का सा बाहर की तरफ उभरा हुआ होता है। कैसा होता है, हल्का सा बाहर की तरफ उभरा हुआ होता है। I hope कि जो नीचे लिखा हुआ है ये भी आप लोगों को क्लियर दिखाई दे रहा होगा, और चाहो तो आप सुनने के साथ साथ लिख सकते हो, या तो फिर आप वीडियो खत्म होने के बाद वीडियो को रोक करके आप जो है अपनी कॉपी में नोट कर सकते हो। ये एक प्रकार का प्रकाशिक उपकरण होता है, ऑप्टिकल लेंस है, जो कि मतलब प्राकृतिक रूप से हम लोगों को भगवान ने बना करके दिया हुआ है। बिल्कुल हमारी आंखों की संरचना तो आप लोगों ने जो संरचना चित्र में ही देख लिया था कि बिल्कुल गोलाकार होती है, ठीक है, गोलाकार होती है। अब इसके आगे क्या होता है, इसके आगे हम देख सकते हैं यहाँ पर कि जब हम लोग इसको क्या कर रहे हैं, देखो बिल्कुल ये गोलाकार जो हमारी आंखों की संरचना है, ये सब नसें हैं जो बिल्कुल हमारे ब्रेन तक के जाती है और वहां पर जा करके हम लोगों को क्या करती है, आ, मतलब पूरी इंफॉर्मेशन पहुंचाती है, जिसकी वजह से हम इतनी सी खूबसूरत सी दुनिया को हम क्या कर पाते हैं, इतनी खूबसूरत दुनिया को हम देख पाते हैं। बिल्कुल, तो आंखों के मुख्य भाग में शुरू, जैसे कि मैंने आप लोगों को संरचना चित्र बनाने के समय बताया कि ये जो पतली झिल्ली, देखो कितनी फाइन पतली सी झिल्ली जिसको हम क्या कहते हैं, कॉर्निया कहते हैं, जिसमें से प्रकाश जो है क्या करती है, अंदर की तरफ प्रकाश जो है प्रवेश करती है। ठीक है, अंदर की तरफ यहाँ पे क्या कर रहा है, ध्यान से देखो, आराम से देखो, अंदर की तरफ यहां पर प्रकाश जो है प्रवेश कर रहा है। ठीक है, बिल्कुल बहुत ही पारदर्शी होता है। और चाहो तो आप जो नीचे में लिखा हुआ है इसको आप नोट कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जिसे हम क्या कहते हैं, कॉर्निया कहते हैं। और यहां से क्या होता है, प्रकाश जो है हमारी आंखों के अंदर प्रवेश करता है और प्रवेश करता है, जैसे ही ये प्रवेश करता है उसके बाद जो नेक्स्ट में आप लोगों को मैंने दिखाया, आंखों का जो हमारा अगला भाग होता है, ठीक है, आंखों का क्या होता है हमारा जो अगला भाग होता है परितारिका जिसको हम कहते हैं, है ना, ये वाला भाग क्या है, परितारिका है। आप लोग यहां पर देखो, ध्यान से देखो, ये बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ये कॉर्निया के लगभग पीछे होता है, गहरे काले रंग का होता है, आप लोग देख पा रहे हो, बिल्कुल ये गहरे काले रंग की मांसपेशियों से ये बना होता है, ठीक है। और इन मांसपेशियों के बीच में एक और छोटा सा छेद होता है, ठीक है, एक और छोटा सा छेद होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पुतली कहते हैं। और इस छोटे से गोले वाला जो छेद, ये बिल्कुल जो अभी दिखने वाला है आपको बीच का जो हिस्सा, जिसमें हम लोग क्या कहते हैं, आंखों की पुतलियां जिसको कहते हैं। और इन आंखों की परितारिका के पीछे ये आंखों की पुतलियां होती है, गोलीय भाग होता है, एक छोटा सा क्षेत्र, ये भी जो है पूरा काले रंग का दिखाई देता है। देखो सबकी आंखों का कलर भी अलग अलग होता है, पर बिल्कुल गहरे भूरे या काले रंग का ही होता है, ठीक है। इससे जो प्रकाश रोशनी जो प्रतिबिंबित होती है, बिल्कुल वो क्या है, रिफ्लेक्ट नहीं होती। आप लोग देख पा रहे हो कि परितारिका के बीच गहरे रंग वाला भाग, उसको कौन, गहरे रंग वाला जो भाग होता है पुतली नियंत्रित करता है आंखों के अंदर कितना रोशनी जाना चाहिए, कितना रोशनी नहीं जाना चाहिए। तो इस चीज को कौन नियंत्रित कर रहा है, ये बीच का जो गोलाकार हिस्सा आप लोग देख पा रहे हो, यहाँ पर डॉटेड लाइन से दिखाया गया है, पुतली नियंत्रित करता है कि कितना जो है प्रकाश आप लोगों के आंखों के अंदर जाना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद हम देखेंगे, बिल्कुल इसके बाद आगे जैसे ही आ, हम बढ़ेंगे तो हम पूरा अंदर की संरचना को देखेंगे, साइड से देखेंगे, बिल्कुल साइड से हम जो है बिल्कुल अपनी आंखों को जो है यहाँ पर आगे बढ़ाते हुए देखेंगे, बिल्कुल आप लोगों को वीडियो में दिखाएगा। अगर चाहो तो जो नीचे लिखा हुआ है आप इसको नोट कर सकते हो, ठीक है। देखो मैंने कहा कि यहाँ पर साइड से जब हम देखेंगे तो साइड में ये हाफ पोर्शन, देखो यहाँ पे देखो ये पुतली से प्रकाश प्रवेश किया अंदर, परितारिका से होकर के गया, पुतली जो है ये डिसाइड करेगा कि कितना प्रकाश अंदर हमारे लेंस तक के पहुंचना चाहिए। अभी प्रकाश लेंस तक के नहीं पहुंचा है, ठीक है, अभी पहुंचेगा लेंस तक के, ठीक है। जब बहुत ज्यादा रोशनी तेज निकलती है तो ये देखना, ये जो ब्लैक वाला हिस्सा ये छोटा बड़ा होता है। क्यों छोटा बड़ा होता है? ये इसलिए छोटा बड़ा होता है क्योंकि यही तो निर्धारित करता है कि कितना प्रकाश अंदर जाना चाहिए। तो उसके अकॉर्डिंग अपने आंखों को क्या करते, पुतलियां क्या होती है, चीजों को सेट करती है कि कितनी ज्यादा, मतलब कितना रोशनी जो है अंदर जाए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि जब रोशनी की तीव्रता कम होती है, जब रोशनी की तीव्रता कम होती है या फिर हल्की होती है तो हमारी पुतलियां बड़ी हो जाती है, हमारी पुतलियां बड़ी हो जाती है। अब जब रोशनी बहुत ही तेज तरह से हमारी आंखों की तरफ आती है तो वहां पर क्या हो जाती है, हमारी जो पुतलियां हैं वो बिल्कुल छोटी-छोटी हो जाती है। तो इस तरह से जो है ये आपकी पुतलियां फंक्शन करती है, जो बीच का अंदर का काला हिस्सा है कि कैसे जो है कितनी रोशनी, क्योंकि देखो बहुत तेज रोशनी होगी तो हमको क्लियरली दिखाई नहीं देगा, फिर धुंधला धुंधला सा सारा कुछ दिखाई देने लगेगा, है कि नहीं? बिल्कुल। अब यहाँ पर जब पुतली निर्धारित करती है कि कितना जाना चाहिए, है ना, कितना जाना चाहिए, जब ये पुतली निर्धारित करती है तो यहां पर फिर इसमें क्या होता है, कितना जाना चाहिए जब पुतली निर्धारित कर रही है, फिर उसके बाद ये अंदर जाता है हमारे। आप लोग एक बार मैं वीडियो को बैक करके दिखा देती हूँ, शायद थोड़ा सा आगे बढ़ गया है। हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। तो ये दृष्टि पटल, ये जो रेटिना है, यहाँ पर लेंस के माध्यम से क्या होता है, यहाँ पर देखो ये जो छोटा सा हिस्सा दिख रहा है लेंस है, और यहाँ पर ये जो अंदर का रेड वाला लाइन है, ये रेड वाला लाइन आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, ये बिल्कुल यहाँ पर जो नसें हैं ये दृष्टि पटल का हिस्सा है, जिसकी सहायता से मतलब रोशनी जो है आ, मतलब हमारे दिमाग तक के पहुंच पाती है, ठीक है, दिमाग कर तक के क्या होती है, पहुंच पाती है। और बिल्कुल इस चीज को हम थोड़ा आराम से और अच्छे से समझ लेते हैं। थोड़ा मैं आप लोगों को एक बार फिर से समझा देती हूँ, अगर कोई कंफ्यूजन हो रहा होगा तो आप लोग जो है यहाँ पर क्लियर कर सकते हो, और वीडियो को पॉज करके मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ ताकि आप लोगों को जो है क्लियरली समझ पाए, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या बताया, ये पतली झिल्ली वाला जो हिस्सा है, यहाँ से जो है प्रकाश हमारे आंखों के अंदर प्रवेश करती है, और परितारिका आ, मतलब कि परितारिका के बाद जब हमारी पुतली के पास जब ये पहुंचता है तो पुतली नियंत्रित करती है कि कितना प्रकाश अंदर जाना चाहिए और कितना नहीं जाना चाहिए। और बिल्कुल उसके जस्ट पीछे, बिल्कुल पुतली के जस्ट पीछे जो है आंखों में क्या लगा होता है, एक लेंस लगा होता है, ये द्विउत्तल लेंस कहलाता है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो ये वाला जो लेंस का हिस्सा आप लोगों को दिखाई दे रहा है, बिल्कुल ये लेंस का हिस्सा है। लेंस भी जो है अपने आप को एडजस्ट कर लेता है, नेचुरल तरीके से बड़ा छोटा कर लेता है, और उसके हिसाब से वो फोकल लेंथ को क्या करता है, एडजस्ट करता है। वैसे आप लोगों ने जो है कैमरा देखा होगा, आजकल सभी बच्चे देखे हैं, कैमरा देखा होगा, तो कैमरे में क्या करते हैं, बिल्कुल जो फोटोग्राफर्स होते हैं आजकल शादियों में जब फोटो खींचते हैं या किसी भी फंक्शन में, तो वो क्या करते हैं, लेंस को सेट करते हैं, छोटा बड़ा करते हैं, बिल्कुल उसके हिसाब से क्या होता है कि पिक्चर्स जो है काफी ज्यादा क्लियर विजिबल हो पाते हैं, दिख पाते हैं, बहुत ही क्लैरिटी से दिख पाते हैं।
और बिल्कुल, और फोटो खिंचाने का शौक तो सभी बच्चों को होता है, खासकर लड़कियों को तो फोटो खिंचाने का बहुत ज्यादा क्रेज होता है, और लड़कों भी किस, लड़के भी किसी से कम नहीं है, उनको भी बिल्कुल क्रेज बना ही रहता है फोटोज खिंचाने का, ठीक है। तो बिल्कुल इस तरह से अब आपकी आंखों में कैसे पिक्चर खिंचा रही है, फोटो कैसे खिंचा रही है, तो बिल्कुल आप इसी चीज को समझ रहे हो यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आप देख पा रहे हो लिखा हुआ है कि जो सिलियरी मसल्स होती हैं, जिसको पक्ष, आ, क्या पक्षमाभी पेशियां आंखों के लेंस को उसकी वजह से बनाए रखते हैं। पक्षमाभी पेशियां सिलियरी मसल्स आपकी जो है आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर पीछे की तरफ है, वो क्या करती है कि आंखों के लेंस या व्यास की मोटाई को वस्तु की दूरी को बदलने में मदद करती है। मतलब कि यहाँ पर जो नर्व सिस्टम है, जैसे कि मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया कि लेंस जो है अपने साइज को एडजस्ट कर रही है, तो उसको एडजस्ट करने के लिए जो सिलियरी मसल्स होती हैं वो जो है मदद करती है लेंस को एडजस्ट होने में, छोटा बड़ा करने में, ठीक है। अब आगे यहां पर, अब आगे यहां पर आप देखो ये जो दिखा रहा है यहां पर बिल्कुल पक्षमाभी सिलियरी मसल्स दिखा रहा है, बिल्कुल नीचे में इस तरह का होता है, ठीक है, नीचे में डार्क कलर का होता है। अब आंखों के पिछले भाग में पीछे का जो हिस्सा वो दिखाया मैंने आप लोगों को यहाँ पर, ये जो है आपका दृष्टि पटल है, बहुत ही कोमल, बहुत ही कोमल सूक्ष्म झिल्ली होता है, ठीक है, जहां पर ये जो लाइट है यहाँ पर जाकर के इस दृष्टि पटल पर पहुंचती है और नसों के द्वारा बिल्कुल नर्व सिस्टम, ये जो अंदर लगे हुए हैं नर्व सिस्टम, इसके द्वारा जो है हमारे मस्तिष्क तक हमारी इस इंद्री से, ये हमारी आंख एक इंद्री है ना, तो इस इंद्री से जो है बहुत ही संवेदनशील जितनी भी रोशनियां हैं दृष्टि पटल के माध्यम से जो है अंदर जाती है। और बिल्कुल दृष्टि पटल और आंखों के लेंस के बीच में एक तरल पदार्थ भरा हुआ होता है, जो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर तरल पदार्थ वो भरा होता है जिसको हम दृष्टि तंत्रिका कहते हैं। और यहाँ पर बीच में अंध बिंदु स्पॉट होता है, ये अंध बिंदु स्पॉट बिल्कुल आप लोग जो है, एक सेकेंड मैं थोड़ा सा बैक करती हूँ आप लोगों को, ये आप ध्यान से देख लो, ये अंध बिंदु ब्लाइंड स्पॉट, मतलब कि यहाँ पर जो है रोशनी का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, ये हिस्सा हमेशा जो है आ, मतलब कि अंधेरे में ही डूबा रहता है, इसीलिए इसको जो है अंध बिंदु कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? अंध बिंदु कहा जाता है, ठीक है। अब इसके आगे क्या होगा, अब इसके आगे अब हम लोगों को ये समझना है कि आंखों की समंजन क्षमता कैसी होती है। अब आंखों की समंजन क्षमता मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी, समंजन क्षमता का मतलब क्या होता है। आंखों की समंजन क्षमता का मतलब ये होता है कि जैसे अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया ना कि लेंस जो है, पुतली जो है अपनी साइज को बड़ा छोटा कर रही है, जब बहुत ज्यादा रोशनी आ रही है तब वो क्या कर रही है, आ, मतलब कि वो आ, बहुत ज्यादा रोशनी में पुतलियां जो है बिल्कुल छोटी सी हो जा रही थी और कम रोशनी में पुतलियां बड़ी हो जा रही थी, जिसकी वजह से हम जो है क्लियरली जो है प्रकाश हमारे अंदर जितना घुसना चाहिए अंदर लेंस में वहां तक कि वो घुस पा रहा था। और लेंस भी अपने साइज को क्या करता है, बड़ा छोटा करता है, आ, मतलब बिल्कुल वहां पर अंदर में जितने भी नर्व सिस्टम होते हैं जिसको पक्ष्माभी कहते हैं, पक्ष्माभी कहते हैं, उसकी सहायता से वो क्या कर रहा है, बिल्कुल लेंस को कंट्रोल कर रहा है। तो वो जो कंट्रोल करता है इसी को हम हिंदी में क्या कहते हैं, आंखों की समंजन क्षमता, आंखों की समंजन क्षमता, जो अपने आंख को वो एडजस्ट कर रहा है लेंस, लेंस मतलब कि कितना, मतलब कैसे दिखे हम लोगों को, उसके लिए हमारी आंखें लेंस के द्वारा क्या कर रही है, साइज को एडजस्ट कर रही है, लेंस अपने आप को एडजस्ट कर रहा है, तो यही क्या कहलाता है, समंजन क्षमता कहला रहा है। और समंजन क्षमता को भी यहाँ पर हम जो है इस वीडियो के माध्यम से आगे समझ लेते हैं, आंखों की समंजन क्षमता कैसे होती है। तो ये देखो, ये लेंस, बिल्कुल लेंस इसके साइड साइड में आप लोगों ने देखा होगा रेड कलर का होता है, ठीक है। यहाँ पर यह होता है कि बिल्कुल आ, मतलब कि दूर की वस्तु हो चाहे पास की वस्तु हो, दूर की वस्तु हो चाहे पास की वस्तु हो, इसका जो आ, मतलब कहना चाहिए, जैसे कि आप लोगों ने लेंस के बारे में इसके पहले के अध्याय में जब पढ़ा होगा तो वहां पर क्या बनता है, आ, मतलब कि प्रतिबिंब बनता है, ठीक है, बिल्कुल प्रतिबिंब बनता है। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी प्रतिबिंब हमारी आंखों में बनता है, पीछे रेटिना की तरफ बनता है। बिल्कुल मैं आपको संरचना चित्र में दिखाऊंगी। फोकस करता है हमारा ये लेंस, ठीक है, फोकस करता है, इसी को हम क्या कहते हैं, आंखों की समंजन क्षमता कहते हैं। बिल्कुल मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है। अब ये अमंजन क्षमता के बारे में बता रहा है, तो अलग अलग दूरी पर रखी हुई वस्तुओं के लिए आंखों को सम, आंखों की क्या होती है, आंखों की समंजन क्षमता कहते हैं। क्या कहते हैं, आंखों की समंजन क्षमता कहते हैं। किस तरह से आंखें अलग अलग दूरी पर रखी वस्तुओं को, को फोकस करके क्या कर लेता है, फोकस करके समायोजित कर लेता है, ये क्या कहलाता है, आंखों की समंजन क्षमता कहलाता है, ठीक है, क्या कहलाता है, समंजन क्षमता। अब जब पक्षमाभी पेशियां क्या हो जाती है, शिथिल हो जाती है, मतलब कि अगर वो कमजोर हो जाएंगी तो उसकी वजह से क्या हो जाता है कि ये जो हमारी आंखों का जो लेंस है वो पतला हो जाता है, है ना। जो उत्तल लेंस यहाँ पर बीच में रखा हुआ है वो अपने आप को जो है बड़ा छोटा तो कर रहा है और मोटा पतला भी कर रहा है। तो ये पतला कब हो जा रहा है, जब हमारी ये जो साइड की पक्षभामी मसल्स जो मैंने आप लोगों को दिया दिखाया था, ये अगर जब शिथिल हो जाता है तब इसकी फोकस दूरी बढ़ जाती है। और हमको क्या होता है, जब ये लेंस पतला हो जाता है तो फिर हम लोगों को क्या होता है कि चीजें जो है साफ साफ दिखाई दे पाती है, ठीक है। कैसी दिखाई दे, दे पाती है, जो वस्तुएं हैं हमको साफ साफ दिखाई दे पाती है। ये देखो, अब ध्यान से देखो, ये प्रकाश हमारी आंखों पर गया, आंखों पर गया, लेंस में जाने के बाद यहाँ पर पीछे रेटिना होता है जहां पर प्रतिबिंब बनता है। और ये देखो बिल्कुल सुकड़ा, जो भी मैंने अभी आप लोगों को बताया वो आप लोगों को यहाँ पर दिखा रहा है। और बिल्कुल जो है आ, मतलब इस तरह से कर्वेचर बनाते हुए यहाँ पर जो है क्या बन रहा है, बिल्कुल वस्तु का प्रतिबिंब उल्टा बन रहा है, ठीक है, उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। और बिल्कुल ये चीज जो है हमारे दिमाग तक के पहुंचता है, फिर हम क्या कर पाते हैं, वस्तुओं को देख पाते हैं। अब जैसे कि मान लो यहाँ पर कौन है, मान लो कि यहाँ पर हिमांशी बैठी हुई है, तो बिल्कुल अगर बहुत पास से भी देखेगी ना तो बहुत पास से हमारी आंखें जो है ना लेंस को एडजस्ट नहीं कर पाएगी, इसकी न्यूनतम दूरी होती है, ठीक है। अगर बहुत पास से देखोगे तो धुंधला दिखाएगा और बहुत दूर से देखोगे तो भी धुंधला दिखाई देगा। बिल्कुल इसको जो है 25 सेंटीमीटर की दूरी पर हमको रख के पढ़ना होता है, इसीलिए बोलते हैं कि अगर आप जब पढ़ाई भी कर रहे होते हो तो बहुत पास से नहीं देख सकते। छोटे बच्चों के लिए ये 25 सेंटीमीटर की दूरी 5 से 8 सेंटीमीटर की होती है, ठीक है।
अब जब दूर की बात करें, देखो पास के लिए न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है, पर जब हम दूर की बात करें तो दूर तक के लिए मतलब जो हमारा दूर वाला पॉइंट होता है जिसको हम फार पॉइंट बोलते हैं वो अनंत होता है। आप बहुत दूर तक की भी चीजों को जो है क्लियरली देख सकते हो। पर हाँ, जब बुढ़ापे में क्या होता है, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारे दादी दादा होते हैं उन लोगों की आंखों में क्या हो जाता है, मोतियाबिंद हो जाता है, ठीक है। मोतियाबिंद का मतलब क्या होता है कि ये जो आंखों का, ये आंखों का ये वाला जो हिस्सा है ना, सामने का हिस्सा कॉर्निया, ये जो है दूधिया हो जाता है। दूधिया मतलब आप लोग उस, उनकी आंखों में भी अगर पास से झांक करके देखोगे ना तो आप लोगों को दिखाई देगा कि वो हल्का दूधिया हो जाता है, जिसकी वजह से उनको पास की चीज और दूर की चीज दोनों ही चीजें क्या होती है, दोनों ही चीजें जो है उनको बहुत ज्यादा क्लियर नहीं दिखाई दे पाती है, ठीक है। तो इस वजह से उसका इलाज, जब मोतियाबिंद का इलाज करना होता है तो उसका एक ही इलाज है, शल्य चिकित्सा के माध्यम से, मतलब कि ऑपरेशन करके जो आंखों की पुतली होती है उस पुतली को बदलना, चेंज करना। डॉक्टर क्या करता है, हमारी आंखों का जो सामने का लेंस का हिस्सा होता है ना, उस पूरे लेंस के हिस्से को जो है उभरा हुआ जो हिस्सा रहता है उसको बिल्कुल चेंज कर देता है, जिससे फिर हमारा जो मतलब कि जो बुजुर्ग लोग हैं जिनके आंखों में मोतियाबिंद हो चुका रहता है तो उनका जो आंखों का पुतली जो दूधिया हो जाता है वो दूधियापन पूरा मतलब नया हो जाता है, रिप्लेस हो जाता है, वो नेचुरल नहीं होता है ना, कृत्रिम होता है, प्राकृतिक नहीं होता, कृत्रिम होता है। पर यह है कि जो है हमारे बुजुर्ग जो है उस चीज को देख पाते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहां पर कि यहां पर दृष्टि की सीमा की कि न्यूनतम कितने दूर से जो है नियर पॉइंट से जो है वस्तुएं हमारी आंखों पर मतलब जो है दिख सकती है। तो हम लोगों ने देखा कि कम से कम न्यूनतम दूरी जो है 25 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। जैसे कि वो बच्ची पुस्तक पढ़ रही थी, हमारी हिमांशी बहुत पास से पढ़ रही थी तो उसको धुंधला दिखाई दे रहा था, और बिल्कुल न्यूनतम दूरी पर जब रखते हैं तो ये पीछे यहाँ पर ये वाले हिस्से में क्या होता है, रेटिना होता है, और इस रेटिना पर जो होता है वस्तु का प्रतिबिंब उल्टा बनता है, प्रतिबिंब उल्टा रेटिना पर पीछे की तरफ बनता है, ठीक है। तो ये जो है नियर पॉइंट होता है, न्यूनतम दूरी कितनी दूरी से जो है देख सकते हैं। अब दूर का जो बिंदु होता है, दूर बिंदु जिसको हम लोग बोलते हैं, यहाँ पर दूर बिंदु आप लोगों ने देखा, ठीक है, आप लोगों ने दूर बिंदु देखा जहां पे मैंने आप लोगों को बहुत ही सारी चीजें आप लोगों को बताई है, ठीक है, बिल्कुल। और यहाँ पर आगे भी हम देखते हैं, और बिल्कुल इस तरह से ये चीज तो आप लोगों को पूरा हो गया। अब मैं आप लोगों को जो है वापस से संरचना चित्र आप लोगों को दिखाती हूँ। तो इस संरचना चित्र को हम लोगों ने इस कार्यविधि को बिल्कुल प्रैक्टिकल देखते हुए हम लोगों ने सीख लिया है, और I hope आप लोगों को बहुत ज्यादा मजा आया होगा इस वीडियो के माध्यम से, जब मैंने आप लोगों को पूरी कार्यविधि समझाई कि हमारा नेत्र किस तरह से कार्य करता है, वो आप लोगों को एकदम क्लियरली अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्यों भाई, आया कि नहीं आया सभी बच्चों को समझ में अच्छे से? यस या नो, जल्दी से बताएंगे।
बिल्कुल, तो भाई ये हो गया आपका मानव नेत्र, जिसमें आप मेन हेडिंग पॉइंट्स जो है यहाँ पर नोट कर सकते हो। सबसे पहले कॉर्निया के बारे में, परितारिका, पुतली के बारे में, ठीक है, अभिनेत्र लेंस या क्रिस्टलीय लेंस जो मैंने उत्तल लेंस के बारे में आप लोगों को बताया, जिसका क्या होता है, यहाँ पीछे पर जो रेटिना होती है, ठीक है, यहाँ पर क्या होती है, रेटिना होती है, और इस रेटिना पर हमारा क्या बनता है, प्रतिबिंब बनता है रेटिना पर, ठीक है। अब समंजन क्षमता के बारे में भी आप परिभाषा यहां से नोट कर सकते हैं कि अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है। देखो फोकस दूरी बदलेगी तभी क्या हो पाएगा, नेत्र की जो समंजन मतलब कि नेत्र में हम लोगों को क्लियरली जो प्रतिबिंब है वो दिख पाएगा। तो बिल्कुल हम लोग क्या करते हैं, लेंस को दूर पास और दूर कितनी दूरी पर रखी हुई है उसके हिसाब से क्या होती है, लेंस की जो वक्रता त्रिज्या है, ठीक है, वो घटती बढ़ती है, फोकस को एडजस्ट करता है और हम लोगों को जो है क्लियरली आंखों में दिखाई देता है, ठीक है। अब ये चीजें अगर आप नोट करना चाहो तो फटाफट से नोट कर सकते हो या स्क्रीनशॉट ले सकते हो। मैं साइड हो गई हूँ बिल्कुल ही, है ना। अब इसके बाद हम बात करते हैं दृष्टि दोष के बारे में। तो दृष्टि दोष का मतलब क्या होता है, तो अभी हम लोगों ने मानव नेत्र और आंखों की क्रियाविधि के बारे में, उसकी पूरी संरचना चित्र के बारे में सीखा, समंजन क्षमता के बारे में भी देखा। तो अगर मानव नेत्र आप लोगों को पूछेगा तो बिल्कुल इतनी सारी थ्योरी आप लोगों को लिखनी है, और बिल्कुल पूछेगा तो पांच नंबर का ही सवाल आएगा जिसमें आप लोगों को आंखों का पूरा डायग्राम, समंजन क्षमता, ये सारी समंजन क्षमता का क्वेश्चन अलग से भी आ सकता है, ये आपको दूसरे क्वेश्चन के रूप में देगा कि दृष्टि दोष या उनका संशोधन हम लोगों को बताइए, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि किस वजह से हमको चश्मा लगता है। जैसे कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको पास का देखने में प्रॉब्लम होता है, कई सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको दूर का देखने में प्रॉब्लम होता है। तो बिल्कुल यही क्या कहलाता है, आपका दृष्टि दोष कहलाता है। और इसका संशोधन जो है बिल्कुल हम जो है अपनी आंखों के सामने एक लेंस लगाकर करते हैं, जिसको चश्मे के रूप में हम यहाँ पर पहने हुए होते हैं। तो इसको मैं आप लोगों को समझाऊंगी, पर इससे पहले आप सभी बच्चों से मैं जानना चाहूंगी, सभी बच्चों के को कमेंट के माध्यम से मैं जानना चाहूंगी कि जो भी मैंने आप लोगों को मानव नेत्र के बारे में बताया, समंजन क्षमता के बारे में बताया, वो सभी बच्चों को एकदम क्लियर है कि नहीं? जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे, यस या नो, फटाफट सारे बच्चे बताएंगे कमेंट करके। बिल्कुल क्लियर है कि नहीं, मजा आया कि नहीं? फटाफट सारे बच्चों के फट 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 कमेंट आ जाने चाहिए, ठीक है, बिल्कुल। अरे वाह वाह, वेरी गुड। तो बिल्कुल हम इसी के साथ आगे बढ़ते हैं हमारे इस टॉपिक में। तो दृष्टि दोष का मतलब यही हो गया कि जैसे कि सबसे पहले तो मतलब सबसे पहले आ, मतलब कि यहां पर आप लोग जो है थ्योरी देख सकते हो कि आ, सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी, तो ये तो मैं बिल्कुल आप लोगों को बता चुकी हूं। जो ये अल्पतम दूरी है हम इसको क्या बोलते हैं, नेत्र का निकट बिंदु बोलते हैं। और इस निकट बिंदु के बारे में भी आप लोगों ने देखा कि कम से कम बिंदु जो है 25 सेंटीमीटर का होता है, जहां से हम लोगों को अत्यधिक स्पष्ट रूप में हम लोगों को जो है बिना तनाव के, आंखों में तनाव दिए बिना जो है क्लियरली दिखाई दे पाता है, वो हमारा निकट बिंदु कहलाता है। और दूर बिंदु अधिकतम दूरी जहां तक हम वस्तु को क्या कर सकते हैं, सुस्पष्ट देख सकते हैं। तो बिल्कुल इसके बारे में भी वीडियो में दिखाया गया था आप लोगों को। सबसे लास्ट में मैं बिल्कुल जो है रे बनाते हुए जो निकट बिंदु और दूर बिंदु के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है। अब यहां पर दृष्टि दोष, नेत्र धीरे धीरे क्या करता है, अपनी समंजन क्षमता खो ले, खोने लगता है। तो जब बहुत ज्यादा मोबाइल देखोगे या बहुत ज्यादा आप लैपटॉप में गेम खेलोगे, है कि नहीं, और बहुत पास से अगर पढ़ाई करोगे तो बिल्कुल एक डिस्टेंस मेंटेन करके आप लोगों को पढ़ाई करना चाहिए। तो होता क्या है, ऐसा करने की वजह से धीरे धीरे जो नेत्र की समंजन क्षमता एडजस्ट करने का जो ताकत है, पावर है, है ना, किसकी वजह से था वो पावर जो है बिल्कुल उस आ, मतलब कि लेंस के पास यहां पर क्या रखा हुआ था, पक्ष्माभी, है ना, पक्ष्माभी जो है एक आ, हमारा हिस्सा था, ठीक है, नेत्र का। तो उस हिस्से में, उस हिस्से के कारण क्या कर रहा था, लेंस जो है मोटा पतला या बड़ा छोटा होकर के अपने आप को समंजन क्षमता के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर रहा था। अब धीरे धीरे जब ये समंजन क्षमता कम होने लगती है, जिसकी वजह से वस्तुएं क्या होती है, सुस्पष्ट नहीं दिखाई देती है, सुस्पष्ट दिखाई नहीं देती है, इसका मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लो कि ये हमारी आंखें हैं और ये हमारी आंखों का लेंस है, ठीक है। तो मान लो कि जैसे कि प्रकाश अगर अंदर घुसता है, यहाँ पर मान लो कि प्रकाश यहाँ पर जैसे कि अंदर आता है, तो इसका प्रतिबिंब यहाँ पर कहां पर बनता है, यहाँ पे रेटिना पर बनता है। तो प्रतिबिंब रेटिना पर ना बनकर या तो आगे बनेगा या तो पीछे बनेगा, पर एग्जैक्ट रेटिना पर जब नहीं बनता है तो जो दृष्टि पटल के माध्यम से हमारे आ, मतलब कि मस्तिष्क तक जो सिग्नल जाना होता है वो करेक्ट सिग्नल नहीं पहुंच पाता, हल्का धुंधला सिग्नल जाना जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से हम लोगों के आंखों में क्या हो जाता है, दोष हो जाता है, धुंधला नजर आता है चीजें। और ये जो दोष होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है निकट दृष्टि दोष, दूसरा होता है क्या, दूर दृष्टि दोष। क्या होता है, दूर दृष्टि दोष, और तीसरा होता है जरा दूर दृष्टि दोष। क्या होता है तीसरा, जरा दूर दृष्टि दोष। तो वन बाय वन एक एक करके हम तीनों दोष के बारे में समझेंगे। तो भाई बच्चों ध्यान रखना, निकट मतलब दूर का चीज नहीं दिखता, यहां उल्टा है, ठीक है, उल्टा है। निकट मतलब, निकट मतलब हमको दूर का रखा वस्तु जो है स्पष्ट नहीं दिखता। तो बिल्कुल आप लोग जो है लिख सकते हो, निकट दृष्टि दोष को निकट दृष्टिता भी कहते हैं। और इस दोष में व्यक्ति निकट रखी वस्तुओं को तो स्पष्ट देख सकता है, मतलब कि देख रहे हो उल्टा नाम रख दिया, हमको कंफ्यूज कर दिया। बेचारे मेरे प्यारे बच्चे क्या हो जाते हैं, पढ़ते जरूर है पर उनका दिमाग घूम जाता है। तो बिल्कुल दिमाग घुमाने की जरूरत नहीं है, सिंपल सा बात है। निकट दृष्टि दोष का मतलब होता है कि आपको पास की चीज एकदम अच्छे से दिखाई देगी, पर दूर रखी वस्तु जो है आप लोगों को स्पष्ट रूप में दिखाई नहीं देगी। तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं निकट दृष्टि दोष। तो होता क्या है यहाँ पर, जैसे कि मैं आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल निकट दृष्टि दोष को बताती हूँ। ये जैसे हमारी आंखें हैं, ठीक है, ये जैसे हमारी आंखें हैं और ये आंखों का उभरा हुआ हिस्सा है, ठीक है, और उभरे हुए हिस्से के बाद यहाँ पर आपका आंखों का लेंस रखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे कि मान लो कि क्या होगा, यहाँ पर जैसे कि मान लो कि प्रकाश पड़ा, ठीक है, तो ये दूर से आ रहा है प्रकाश मान लो, क्योंकि आपको यहाँ पर तो पास की वस्तु तो क्लियर दिखाई देंगी, तो होना क्या चाहिए, इसका प्रतिबिंब जो है इस तरह से बिल्कुल हमारी इस रेटिना पर यहाँ पर बनना चाहिए। इसका प्रतिबिंब कहाँ पर बनना चाहिए, रेटिना पर बनना चाहिए। पर होता क्या है, यहाँ पर रेटिना पर ना बन करके ये कहाँ पर बनता है, ये बिल्कुल जो है इस तरह से आगे की तरफ बन जाता है, यहाँ पर बिल्कुल कुछ दूर आगे बन जाता है रेटिना की तरफ। तो जो हमारा यहाँ पर दृष्टि पटल होता है, ये वाला हिस्सा जो हमारा यहाँ पर दृष्टि पटल होता है, तो इस दृष्टि पटल की सहायता से जो होता है क्या है, सिग्नल, मतलब हमारी इस इंद्री का सिग्नल जो आ, मतलब कि वहां आगे तक इस दृष्टि पटल के माध्यम से ब्रेन तक के पहुंच पाता है, मस्तिष्क के तक के पहुंच पाता है, वो क्लियर नहीं पहुंच पाता, जिसकी वजह से हम लोगों को स्पष्ट ना दिखाई दे करके धुंधला दिखाई देता है। और इसको अगर हम लोगों को ठीक करना होता है तो इसका संशोधन क्या होता है, तो इसका संशोधन ये होता है कि भाई हम नेचुरल तरीके से तो समंजन क्षमता हमारी आंखों की खराब हो गई, मतलब हमारी जो पुतलियां हैं वो क्या कर रही है, लेंस जो है एडजस्ट नहीं हो पा रही है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम जो है कृत्रिम रूप से आंखों में क्या लगाते हैं, यहाँ पर सामने में हम कृत्रिम रूप से क्या करते हैं, यहाँ पर एक लेंस लगाते हैं, और ये जो है आप लोगों का अभिसारी लेंस मतलब कि अवतल लेंस यहाँ पर लगता है। अब जब ये अवतल लेंस यहाँ पर लगता है तो इस लेंस के लगने की वजह से क्या होता है कि हमारी आंखों में जो रोशनी आ रही होती है इसका प्रतिबिंब एग्जैक्टली जाकर के कहां पर पड़ता है, रेटिना पर पड़ता है। और जब रेटिना पर यहाँ पर प्रतिबिंब बनता है तो दृष्टि पटल के माध्यम से क्या होता है कि जो हमारा मस्तिष्क है वहां तक के क्लियर इमेज जा पाती है। तो बिल्कुल जैसे कि मैंने जो चश्मा लगाया हुआ है, कम एज के लोगों को जो सिंपली प्रॉब्लम होता है जनरली वो निकट दृष्टि दोष का ही प्रॉब्लम होता है, तो उनको क्या होता है, दूर की वस्तुएं क्लियर दिखाई नहीं दे पाती है। जैसे कि अगर मैं बात करूं, मैंने चश्मा निकाल दिया तो वो मुझे कैमरा भी जो मेरे सामने रखा हुआ है तो वो मेरे को मेरे को बिल्कुल जो है हल्का धुंधला की धुंधला दिखाई दे रहा है, जितना ज्यादा पावर होता है उतना धुंधला दिखाई देता है। तो बिल्कुल मतलब कि जो ये जो है मतलब किसी को भी हो सकता है जनरल जनरली तौर पे, ठीक है। तो इस तरह से क्या किया जाता है, ये जो है इसका संशोधन है कि आप लोग जो है उत्तल यहाँ पर लिख सकते हो अभिसारी या फिर अवतल लेंस लगा करके क्या करते हो आप इस चीज का संशोधन कर सकते हो, संशोधन कर सकते हो इस दृष्टि के दोष का, ठीक है। अगला जो हमारा दोष है वो है दूरदृष्टिता या फिर दूरदृष्टि दोष। तो यहाँ पर सिंपल वही है कि यहाँ पर जो है दूर की चीजें जो है एकदम स्पष्ट दिखाई देती है, दूर की चीजें स्पष्ट दिखाई देती है, परंतु निकट रखी वस्तुएं जो है बिल्कुल स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। और यहाँ मतलब इस परेशानी से क्या होता है कि इंसान जो है उसको ये परेशानी होता है कि पास से न्यूज़पेपर, जैसे आप लोगों ने देखा होगा जनरली इसको चालीसा भी बोलते हैं हमारे लोकल लैंग्वेज में, तो जो भी मम्मी पापा या बड़े लोग होते हैं वो लोग न्यूज़पेपर भी क्लियर पढ़ नहीं पाते। आजकल तो न्यूज़ वैसे बहुत ज़्यादा कम हो गए हैं, बट अब फ़ोन की बात करें, फ़ोन चलाएंगे या पास से कुछ बुक पढ़ेंगे तो उनको क्लियरली दिखाई नहीं देता है।
तो वो लोग ना प्लस नंबर का चश्मा लगाते हैं। हम लोग देखना हमेशा क्या करते हैं, प्लस नंबर का चश्मा लगाते हैं, या तो फिर एक ऐसा चश्मा लगाते हैं जो नीचे में यहाँ से जो है गोल शेप का रहता है। तो दादी नानी लोग को आप लोगों ने देखा होगा इस तरह का चश्मा लगाए हुए, तो उनको यही परेशानी होती है कि उनको पास की चीजें दिखाई नहीं देती है। तो जब उनको पास की चीजें नहीं दिखाई देती है तो यहाँ पर होता क्या है कि जो हमारा ये सामने का उभरा हुआ हिस्सा हो गया और ये जो हमारा आंखों का लेंस हो गया, और इन आंखों के लेंस से जब यहाँ पर रोशनी जो है पास के हिस्से से जो जब अंदर आती है, मान लो कि जैसे ये पास का हिस्सा है, है ना, निकट बिंदु है मान लो आप लोगों का, और इट्स निकट बिंदु से आप लोगों का क्या हुआ, निकट बिंदु से मान लो कि आया, तो ये जाकर के रेटिना पर ना बन करके क्या हो जाता है, हमारी रेटिना के पीछे यहाँ पर क्या बनता है, प्रतिबिंब यहाँ पर बनता है। ठीक है, तो ये किस दोष के कारण होता है, ये जो है आपके आ, बिल्कुल दूरदृष्टि दोष के कारण होता है। अब जो है या इसका जो निवारण किया जाता है, तो इसका निवारण करने के लिए क्या किया जाता है कि जो हमारी आ, मतलब आंखें होती है, तो एजेड लोग जो होते हैं यहाँ पर जो है बिल्कुल उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। चश्मे में क्या करते हैं, उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। तो उत्तल लेंस के प्रयोग से क्या होता है, जो निकट बिंदु से यहाँ पर जो है, निकट बिंदु से, ठीक है, वो जो है क्या होता है, ये बिल्कुल जो है इस तरह से निकट बिंदु से होते हुए बिल्कुल ये रेटिना पर इसका एग्जैक्टली प्रतिबिंब बन पाता है। रेटिना के पीछे ना बन करके कहाँ पर बन पाता है, रेटिना पर बन पाता है, जिसके बाद दृष्टि पटल के सहायता से क्या होता है, हमारे मस्तिष्क मस्तिष्क तक जो है वो बिल्कुल पहुंच पाता है सिग्नल, और वहां पर आप लोगों को क्या होता है, जो चीजें हैं वो बिल्कुल क्लियर दिखाई दे पाती हैं। ठीक है, बिल्कुल क्लियर दिखाई दे पाती है। अब हम जो है तीसरे दृष्टि दोष के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो हमारा जो तीसरा दृष्टि दोष है इसको हम बोलते हैं जरा दूर दृष्टि दोष। क्या बोलते हैं इसको, जरा दूर दृष्टि दोष, जिसको बोलते हैं किसी मानव की आयु में वृद्धि के साथ उसकी नेत्र की समंजन क्षमता घटने लगती है। तो मतलब यहाँ पर समस्या नहीं, यहाँ पर मतलब कि एज के साथ मतलब ये नेचुरली हो जाता है कि मतलब कि बहुत उम्र हो गया, मान लो कि 50-60 साल का उम्र हो गया, तो उसके बाद क्या होता है, दूर और पास दोनों का नहीं दिखाई देने लगता, क्योंकि उसकी नेत्र की समंजन क्षमता अपने आप उम्र के साथ साथ घटती चली गई। तो इसको क्या बोलते हैं, जरा दूर दृष्टि दोष। पास का भी नहीं दिखा, दूर का भी नहीं दिखा। तो आप लोगों ने यहाँ पर देखा होगा कि यहाँ पर वो जो चश्मे लगे होते हैं ना, बिल्कुल इस तरीके से देखो कहाँ मतलब कि बिल्कुल ये इस तरीके से चश्मा लगा होता है, दादी का चश्मा गोल गोल आ, बिल्कुल इस तरीके से लगा होता है। और यहाँ पर इस चश्मे में जो है आ, ये बिल्कुल इस नीचे का जो हिस्सा होता है, ये नीचे का हिस्सा जो है ये आप लोगों का उत्तल लेंस होता है। उत्तल लेंस किसके लिए, जो दूरदृष्टि दोष के लिए हम लगा रहे थे ना, पास की वस्तु को देखने के लिए, पास की वस्तु को देखने के लिए नीचे में उत्तल लेंस लगा होता है, और यहाँ पे अवतल लेंस लगा होता है दूर की चीजों को देखने के लिए, जो निकट दृष्टि दोष में हो रहा था अवतल लेंस दूर की चीजों को देखने के लिए।
इस तरीके से। तो होता क्या है कि उनको जैसे पढ़ना होता है तो बिल्कुल वो आंखों को नीचे करके ऐसे ऐसे करके देखते हैं, है ना, बिल्कुल ऐसे ऐसे करके देखते हैं। और कई बार तो आप लोगों ने देखा होगा कि कई अंकल ऐसे ऐसे करके दूर की चीज़ों को देखते हैं, बिल्कुल इस तरह से, क्योंकि उनको क्या होता है कि उनको चश्मे के माध्यम से मतलब जब सिर्फ पास की चीज़ों को देखना होता है तो होता क्या है कि कभी-कभी हमारी आंख अ, मतलब आंखों में प्रकाश की रोशनी नीचे के हिस्से से जाएगी, तो इस हिस्से से आप जो उत्तल लेंस का जहां पर इस्तेमाल कर रहे हो, ये जो है पास की चीजों को क्लियर देखने के लिए, तो इससे दूर का तो दिखेगा नहीं, धुंधला दिखेगा, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, बिल्कुल इस तरीके से चश्मे को नाक में लगा करके रखते हैं। और आप लोगों ने कभी सेठ जी लोगों को देखा होगा जो दुकानों में बैठे रहते हैं, ऐसे सेठ जी लोग ऐसे देखते हैं, ऐसे देखते हैं, तो आप लोग भी सोचते होंगे कि ये अंकल ऐसे क्यों देखता है, ये म-, मोटा अंकल जेठालाल ऐसा देखता क्यों है, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरीके से देखते हैं, है कि नहीं। तो बिल्कुल आप लोग जो है जितना भी मैंने अभी आप लोगों को बताया वो सब आप नोट कर सकते हैं। मोतियाबिंद के बारे में मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ कि कभी-कभी क्या होता है कि अधिक आयु के साथ व्यक्तियों का जो क्रिस्टलीय लेंस है वो क्या हो जाता है, दूधिया या फिर धुंधला हो जाता है। तो बिल्कुल इसकी स्थिति को हम लोग क्या बोलते हैं, मोतियाबिंद कहते हैं। और पूर्ण रूप से यहाँ पर क्या हो जाता है, मोतियाबिंद के कारण नेत्र दृष्टि में कमी हो जाती है या फिर दृष्टि का हमारा क्षय हो जाता है। तो इसका संशोधन केवल और केवल ऑपरेशन के द्वारा ही किया जा सकता है, केवल और केवल ऑपरेशन के द्वारा ही किया जा सकता है, ठीक है। तो फटाफट से आप नोट कर सकते हो जो भी मैंने अभी आपको पढ़ाया है। तो भाई पूरा मैंने आप लोगों को मानव नेत्र के बारे में बता दिया, सारी चीजें आई होप आप लोगों ने पूरी चीजें जो है नोट कर ली होंगी। बिल्कुल इसके बाद मानव नेत्र के बाद हम लोगों को जो है पढ़ना है प्रिज्म के अपवर्तन के बारे में। तो भाई आप लोगों ने अपवर्तन तो बिल्कुल पढ़ा ही होगा इसके पहले वाले लेक्चर, इसके पहले वाले चैप्टर में, पर वहां पर, अ, जो है आप लोगों ने जो है कांच के द्वारा अपवर्तन जो है बिल्कुल आप लोगों ने पढ़ा था, बिल्कुल एक स्लैब के द्वारा अपवर्तन आप लोगों ने पढ़ा था। बट यहां पर हम जो है प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन जो है पढ़ रहे हैं, वो बिल्कुल इसीलिए क्योंकि ये हमारे रंग बिरंगे संसार का हिस्सा है। और बिल्कुल प्रिज्म से प्रकाश का जब अपवर्तन होता है तो किस तरह से हमें जो एक सफेद रंग की प्रकाश किरण है सात रंगों में विभक्त होकर के दिखाई देती है, ये जादूगरी आज हम लोग समझेंगे। पर उसके पहले हम लोग यहाँ पर जो है थोड़ा सा प्रिज्म को समझ लेते हैं और बिल्कुल प्रिज्म से किस तरह से प्रका-, प्रकाश का विक्षेपण होता है, जिसकी वजह से हम लोगों को एक श्वेत प्रकाश की किरण जो है बिल्कुल सात रंगों में विभक्त होकर के दिखाई देती है। और आइजैक न्यूटन साहब ने किस तरह से प्रयोग किया, जिससे मतलब बिल्कुल इस प्रयोगों को भी हम लोग समझेंगे कि स्पेक्ट्रम के बारे में और किस तरह से सात रंगों में विभक्त होता है, इसके थ्योरी को जो है हमें बिल्कुल बताया गया होगा। तो बिल्कुल आप लोग जो है प्रकृति में इस चीज को जो हमारा रंग बिरंगा संसार है वहां पर इंद्रधनुष के रूप में इस प्रिज्म का जो अपवर्तन, प्रकाश का अपवर्तन है, इसी कॉन्सेप्ट को बहुत एंजॉय करते हो। बिल्कुल कलरफुल आप जो है ये पूरा ब्यूटीफुल जो है वर्ल्ड आप लोगों के सामने दिया गया है। और ये कैसे होता है तो ये हम लोगों को पूरा जो है हमारे इस प्रिज्म के प्रकाश के अपवर्तन के कॉन्सेप्ट से आप लोगों को समझ में आएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लो कि प्रिज्म का मतलब क्या होता है कि एक पारदर्शी पदार्थ, मतलब बिल्कुल कांच की तरह होता है, व्हाइट कलर का होता है। मैं बिल्कुल आप लोगों को प्रैक्टिकल रियल बताऊंगी कि किस तरह से प्रिज्म होता है, दिखता है। और ये शीशा या प्लास्टिक आदि से बना वस्तुओं से बना होता है। ये जो है जिसमें कम से कम आयताकार पार्श्व पृष्ठ होते हैं, न्यूनतम कोण जो है 90 डिग्री से कम का कोण बनाते हैं और प्रिज्म कहलाते हैं। बिल्कुल देखो एक बार ना आप इसको रियल में देख लो कि ये रियल में जो है कैसे दिखता है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जो है बिल्कुल प्रिज्म के परा-, प्रिज्म में प्रकाश का परावर्तन जो हम लोग पढ़ेंगे तो उसको ही हम लोग इस वीडियो में समझेंगे। पर समझने से पहले मैं बिल्कुल आप लोगों को इमेजिन करवाना चाहती हूँ। आप लोग यहाँ पर देख लो कि जो है यहाँ पर रखा हुआ है, ये आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगी मैं बाद में, बाद में एक्सप्लेन करूंगी। पर ये जो बीच में रखा हुआ हिस्सा है ना, तो आप लोग इसमें देख पा रहे हो कि सामने का हिस्सा जो है त्रिभुज की आकृति का है, पीछे का हिस्सा त्रिभुज की आकृति का है, पर जो इसके द-, दोनों के साइड के हिस्से हैं, दोनों के साइड के हिस्से हैं, ये आयताकार आकृति के होते हैं। तो I hope आप लोगों ने अपने स्कूल में प्रिज्म देखा होगा, ये बिल्कुल आप लोग प्रैक्टिकल करके देख सकते हो। मैं आप लोगों को बिल्कुल यहाँ पर प्रैक्टिकल आप लोगों को पूरा करके दिखाऊं, मतलब यहाँ वीडियो के माध्यम से आप लोगों को दिखाऊंगी, पूरा समझाऊंगी कि कैसे यहाँ पर जो है प्रिज्म में प्रकाश का अपवर्तन होता है। तो बिल्कुल ये प्रिज्म जो है इसका हम लोगों ने जो त्रिभुज वाला सामने का हिस्सा है उस हिस्से को यहाँ पर, मतलब सामने का जो यहाँ पर दिख रहा है छवि, उस छवि को दिखाते हुए यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए डायग्राम लेकर के आया है, ठीक है। तो जैसे आप लोगों ने प्रकाश के अपवर्तन परावर्तन में पढ़ा है, ठीक उसी तरीके से यहाँ पर भी आप लोगों को समझते जाना है कि यहाँ पर से एक लाइन आ रही है, ठीक है। तो ये जो है प्रकाश की आपतित किरण है जो किस पर आ रही है, यहाँ पर प्रिज्म पर आ रही है प्रकाश की आपतित किरण। और क्योंकि ये जो है यहाँ पर पहले बाहर का माध्यम वायु है, और आप लोगों ने इसके पहले अध्याय में बिल्कुल अपवर्तन में जो जो पढ़ा है उसको याद कर लो, दिमाग में वापस से ले आओ कि सघन विरल माध्यम मतलब हवा में जो है विरल माध्यम है, और ये कांच के अंदर जो है या फिर प्लास्टिक के अंदर जो है जिससे भी प्रिज्म बना होगा उसके अंदर प्रवेश कर रही है, वो माध्यम सघन माध्यम होगा। तो सघन माध्यम में जब ये प्रवेश करती है तो क्या होता है, ये इस तरह से सीधी ना जा करके क्या हो जाती है, ये जो है अपने रास्ते से मुड़ जाती है, क्योंकि माध्यम बदल रहा है, ठीक है। तो सघन माध्यम में क्या हो रहा है, यहां पर अपवर्तन हो रहा है, जिसकी वजह से ये क्या हो रहा है, रास्ते में मुड़ जा रहा है। उसके बाद यहां पर इसको दूसरा बिंदु, यहां पर ये बिंदु होगा, इस बिंदु में वो क्या होगा कि सघन से वापस कहां जाएगा, हवा में आएगा, मतलब कि विरल में आएगा। तो यहां पर फिर से ये जो है मुड़ जाएगा, बिल्कुल अपने रास्ते से भटक जाएगा। उसको जाना चाहिए था यूं सीधा, सीधा ना जाकर के क्या होगा, वो बिल्कुल अपने रास्ते से यूं भटक जाएगा, ठीक है। तो मतलब कि एक्चुअल में जब ये मान लो कि माध्यम ना होता तो इसका रास्ता, इसका पथ क्या होता, ये जो मैंने पिंक कलर से यहां पर बनाया है बिल्कुल इस दिशा में होता, फिर ठीक है। परंतु इस प्रिज्म के कारण ये गया कहां पर, ये प्रिज्म के कारण गया इधर, फाइनली इधर गया प्रिज्म के कारण, तो जो इधर गया, ठीक है, तो ये जो है निर्गत किरण है। ये क्या है? निर्गत किरण। तो आप लोग सबसे पहले यहां पर देख लो, ये जो है आपतित किरण है। इस आपतित किरण को जो है यहां पर पी ई से दर्शाया गया है। आपतित किरण को कहां से दर्शाया गया है? पी ई से दर्शाया गया है। आपतित किरण बिल्कुल नीचे लिखा हुआ है, अगर आप लोगों को क्लियर नहीं दिख पा रहा होगा तो मैं आपको बोल के बता देती हूँ। पी ई जो है आपतित किरण है और इसके बाद ई एफ यहां पर लिखा हुआ है, इस बिंदु पर एफ लिखा हुआ है, ये जो है अपवर्तित किरण है, ठीक है, प्रिज्म के अंदर जो अपवर्तन हुआ। इसके बाद एफ से यहां पर एस लिखा हुआ है, ठीक है, ये एफ से एस जो है ये निर्गत किरण है, जहां से प्रिज्म से बाहर जो है किरण बाहर चली जाती है, ठीक है। इसके बाद जहां पर आपतित हो रही है तो जो यहां पर हम अभिलंब खींचेंगे, क्या करेंगे यहां पे बीच में जब हम लोग यहां पर अभिलंब खींचते हैं तो ये वाला जो हमारा कोण होता है, इस कोण को हम लोग क्या बोलते हैं? आपतन कोण। बिल्कुल आप लोगों ने पूरा पूरा पढ़ा है प्रकाश वाले चैप्टर में। और यहां पर जब बाहर निकलेगा, ठीक है, तो वहां पर वो क्या कहलाता है? निर्गत कोण कहलाता है। क्या कहलाता है? निर्गत कोण। परंतु यहां पर एक्चुअल में जो हुआ क्या, ये जो है अपने मार्ग से विचलित हो गया। जाना था इधर इस पिंक वाली लाइन की तरफ, चला गया ग्रीन वाली लाइन की तरफ, तो यहां पर क्या हो गया? विचलित हो गया, अपने रास्ते से विचलित हो गया। तो जब मैं इस ग्रीन वाली लाइन को पीछे की तरफ देखो, मैं ब्लू लाइन से बना करके दिखा रही हूं, ये जो कोण बनेगा इस कोण को हम क्या कहते हैं? विचलन कोण कहते हैं। इस विचलन कोण को यहाँ जो है आ, मैं डी से प्रदर्शित कर रही हूं क्योंकि यहाँ पर इसको अंग्रेजी में बोलते हैं एंगल ऑफ डिस्पर्शन, तो डी फॉर डिस्पर्शन से इसको जो है प्रदर्शित किया जाता है। हिंदी में इसको बोलते हैं विचलन कोण। क्या बोलते हैं? विचलन कोण। तो ये विचलन कोण जो है हम लोगों को प्रिज्म में प्रकाश के अपवर्तन की वजह से प्राप्त हो रहा है। प्रिज्म में प्रकाश के अपवर्तन की वजह से हम लोगों को ये प्राप्त हुआ। बिल्कुल अगर आप लोगों को ये पूछेगा तो ये डायग्राम आप लोग बनाएंगे, ये पूरा डायग्राम हो आ, मैं हो सके तो आप लोगों को यहाँ पे बना के बता देती हूँ। बिल्कुल जो आप लोगों का यहाँ पर प्रिज्म था, प्रिज्म के सामने का त्रिभुज वाला हिस्सा आप यहाँ पर बनाएं और यहाँ पर ये जो है आप लोगों का क्या हो गया, आपतित किरण, ये आपतन कोण हो गया। और आपतित किरण और आपतन कोण के बाद यहाँ पर क्या हो गया, ये अपवर्तित हो गया। अपवर्तित होने के बाद वापस से ये जब बाहर गया तो ये क्या हो गया आप लोगों का, यहां पर आप लोगों का बनेगा क्या, यहां पर आप लोगों का ये बनेगा निर्गत कोण, ठीक है, एग्जिट और एंटर कर रहा है यहाँ पे, ये बाहर निकल रहा है निर्गत कोण। और यहाँ पर जो है अपने रास्ते से भटका, जाना चाहिए था इसको इधर, चला गया इधर, तो हम ये वाली लाइन को अगर पीछे बढ़ाएंगे तो यहाँ पर हम लोगों को क्या मिलेगा, ये मिलेगा हम लोगों को विचलन कोण। ये क्या मिलेगा, विचलन कोण, जिसको हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ डिस्पर्शन बोलते हैं। तो पूरा नामांकित रेखा चित्र आप लोगों को एग्जाम में जरूर बनाना है और ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है। और बिल्कुल जैसे यहां पर गया है ना, तो किरण गई, तो ये तो हम लोगों ने अभी केवल और केवल अपवर्तन के बारे में पढ़ा था कि किस प्रकार से हम लोगों को डिस्पर्शन कोण मिला, यहाँ पर किस प्रकार से हम लोगों को विचलन कोण यहाँ पर मिला। तो विचलन कोण के लिए आप लोगों को सवाल पूछ सकता है, इसके रिलेटेड ऑब्जेक्टिव भी हम करेंगे और इसके रिलेटेड एग्जाम में भी आप लोगों का ऑब्जेक्टिव जो है वो पूछे जा सकते हैं, ठीक है।
और बिल्कुल यहाँ पर ये जो होता है इसमें जो है किस तरह से मतलब अगर हम यहाँ पर श्वेत प्रकाश की किरण पुंज को डालते हैं तो श्वेत प्रकाश की किरण यहाँ पर इस प्रिज्म के माध्यम से कैसे जो है सात रंगों में विभाजित होती है और जो प्रकाश का यहाँ पर एक श्वेत प्रकाश का यहाँ पर सात रंगों में जो विभाजन है यही क्या कहलाता है, आप लोगों का प्रकाश का विक्षेपण कहलाता है। जब श्वेत प्रकाश की किरण का एक प्रिज्म में क्या होता है, अपवर्तन होता है, तो ये क्या होता है, सात रंगों में टूट जाता है एक तथा एक सात रंगों की पट्टी का निर्माण करता है। ठीक है, सात रंगों की पट्टी का निर्माण करता है। बिल्कुल हम प्रैक्टिकल देखेंगे, वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को समझाऊंगी। प्रकाश के इन अवयवी वर्णों को, बैंड को हम क्या कहते हैं, स्पेक्ट्रम। ये जो है हमारा क्या कहलाता है, श्वेत प्रकाश का स्पेक्ट्रम कहलाता है। बिल्कुल, और इंद्रधनुष जब भी दिखाई देता है बारिश के दिनों में तो हम सभी जो है बहुत ही ज्यादा एंजॉय करते हैं। बिल्कुल यार, आप खुद सोचो ना, अगर ये वर्ल्ड अगर एकदम ही व्हाइट कलर का होता तो क्या कुछ मजा आता क्या? बिल्कुल सिंगल एक दो कलर में, ब्लैक एंड व्हाइट जमाने में जब टीवी आता था, ग्रैंड पेरेंट्स के जमाने में जब टीवी आता था तो उसमें बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट दिखाता था, कुछ भी इतना मजा नहीं होता। अब पूरी कलरफुल वर्ल्ड है हमारी आंखों से तो हम कलरफुल वर्ल्ड देख ही रहे हैं। बिल्कुल हम जो है अपने फोन में और अपने टीवी में सब जगह भी हम लोग सारी चीजें कलरफुल देख रहे हैं। तो जितना ज्यादा कलरफुल है, जितना ज्यादा जो है हम लोग उसको क्लैरिटी से देख पा रहे हैं इन स्पेक्ट्रम्स के माध्यम से, उतना ज्यादा हम लोगों को चीजें जो है बहुत ही खूबसूरत दिखाई देती है। बिल्कुल अगर हम डेकोरेशन करते हैं तो अगर कलरफुल डेकोरेशन होता है तो सबको अच्छा लगता है, है कि नहीं? सुंदर चीजें तो सबको अच्छी लगती है। बिल्कुल, तो ये प्रकाश के विक्षेपण के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। ठीक है, अब जब हो क्या रहा था कि प्रकाश का जब विक्षेपण हो रहा था तो यहां पर ना मतलब कि जो है एक एक्सपेरिमेंट किया आइजक न्यूटन जी ने। तो बिल्कुल ये वही न्यूटन बाबा हैं जो आप लोगों ने कक्षा नौवीं में पढ़ा होगा, जब उन्होंने गुरुत्वाकर्षण का कॉन्सेप्ट दिया था, जहां पर बिल्कुल एक सेब को पेड़ से गिरते हुए देखा था। उन्हीं न्यूटन बाबा के बारे में मैं यहाँ पे आप लोगों को बता रही हूँ कि कोई भी प्रकाश जो सूर्य के प्रकाश के जैसा स्पेक्ट्रम बनाता है, मतलब कि सूर्य के प्रकाश के जैसा स्पेक्ट्रम बनाता है, वह प्रायः क्या कहलाता है, श्वेत प्रकाश कहलाता है। तो ये यहाँ पर जो है श्वेत प्रकाश जो हम लोग प्रिज्म में अंदर डाल रहे थे, ठीक है, तो इस श्वेत प्रकाश में क्या हो रहा था आप लोग देख सकते हो। वापस से ये डायग्राम मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। यहाँ पर बिल्कुल प्रकाश का अपवर्तन ही हो रहा था, जैसा कि हम लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है। तो यहाँ पर जो रेड कलर की लाइट थी, रेड कलर की लाइट थी, उसमें जो विक्षेपण अप, उसका जो अप, मतलब विक्षेपण है वो सबसे कम हो रहा है, है ना, मतलब कि ये जो है सबसे कम मुड़ रही है। और यहाँ पे जो हमारी पर्पल कलर है, ये जो पर्पल कलर आप लोग देख पा रहे हो नीचे में, ये पर्पल कलर जो है सबसे ज्यादा मुड़ रही है, सबसे ज्यादा मुड़ रही है। तो बिल्कुल यहाँ से आप लोगों को सवाल मिलेगा कि लाल रंग जो है आ, मतलब सबसे कम मुड़ कम मुड़ती है, ज्यादा मुड़ती है, आ, बीच में रहती है, क्या रहती है, इस तरह से आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे बिल्कुल। और यहाँ पर आप लोगों को जैसे कि यहाँ पर जो है इसका कोण जो बन रहा है, ये वाला कोण, ठीक है, बिल्कुल ये वाला कोण जो जिसको हम क्या बोलते हैं, विचलन कोण। तो यहाँ पर आपको सवाल आएगा कि लाल रंग का विचलन कोण ज्यादा होता है कि पर्पल कलर का विचलन कोण ज्यादा होता है। तो बिल्कुल इस तरह के आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप लोगों को लगातार करनी है। और यहाँ इस माध्यम से आप लोग यहाँ पर देख ही रहे हो, आर फॉर रेड है यहाँ पर, आर फॉर यहाँ पर क्या है, रेड है, और यहाँ पर जो है वी फॉर वायलेट है, ठीक है, V for violet, purple colour, violet colour की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो कि जो रेड कलर है वो कम मुड़ रही है और कम मुड़ रही है और बिल्कुल जो है बिल्कुल दूसरे में जा रही है, तो वहां पर भी, और वायलेट जो है सबसे ज्यादा मुड़ रही है। तो यहाँ पे जो विक्षेपण कोण है आपका, विचलन कोण, वो यहाँ पर क्या होगा, विक्षेपण जो हो रहा है, वैसे तो सात भागों में जो बढ़ रहा है उसको हम विक्षेपण कह रहे हैं, तो पर यहाँ पे जो विचलन हो रहा है वो सबसे ज्यादा किसमें हो रहा है, जो हम लोगों का बैंगनी रंग है उसमें हमारा जो है प्रकाश का सबसे ज्यादा विक्षेपण हो रहा है, ठीक है। और बिल्कुल वापस से जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर पहले दो प्रिज्म लगाए हैं, एक पहला प्रिज्म है हमारा, दूसरा प्रिज्म है। तो पहले प्रिज्म से जो हम लोगों को सात रंगों में बट करके यहाँ पर मिली, पहले प्रिज्म में हम लोगों को क्या हुआ, जैसे हम लोगों ने श्वेत प्रकाश डाला तो यहाँ पे हम लोगों को सात कलर्स मिले, सात कलर्स मिले, ठीक है। अब ये सात कलर्स को वापस से हम लोगों ने क्या किया, प्रिज्म को उल्टा रख दिया और उल्टे प्रिज्म में रख करके इन सात कलर को इसमें भेजा, तो वापस से हम लोगों को क्या प्राप्त हुआ, सफेद कलर प्राप्त हुआ। तो बिल्कुल जो है ये एक्सपेरिमेंट प्रैक्टिकली करा जा सकता है, देखा जा सकता है बिल्कुल, है ना। और बिल्कुल इस वर्ण विक्षेप, इस जो प्रकाश का विक्षेपण जो है, इस प्रकाश के विक्षेपण के वजह से ही बिल्कुल जो पानी की बूंदें हैं, पानी की बूंदों में भी है बिल्कुल इस तरह से जो है विक्षेपण होता है, बिल्कुल इसको भी मैं समझाऊंगी। और जिसकी वजह से हम लोगों को क्या दिखाई देता है, ये रंग बिरंगा इंद्रधनुष दिखाई देता है, बिल्कुल सात कलर का बहुत ही खूबसूरत जो है नजारा हम लोगों को यहाँ पर हम देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर। और बिल्कुल ये कैसे होता है, प्रिज्म में कैसे विक्षेपण होता है, तो बिल्कुल इसको हम समझेंगे यहाँ पर हमारे इस वीडियो के माध्यम से कि इंद्रधनुष में जो विक्षेपण देखा जाता है वो किस तरह से देखा जाता है, ठीक है। तो आइए समझते हैं प्रिज्म में प्रकाश का परावर्तन, ठीक है, श्वेत प्रकाश का परावर्तन। बिल्कुल वही बता रहा है जो मैंने आप लोगों को बताया कि इंद्रधनुष जो है बिल्कुल किस वजह से बनता है, जिसको हम लोग क्या करते हैं, बिल्कुल एंजॉय करते हैं। और यहाँ पर जो है अभी हम एक्सपेरिमेंट करेंगे जिसमें हम क्या लेते हैं, यहाँ पर एक जो है हम लोगों ने पुट्ठा लिया हुआ है, गत्ता जिसको बोलते हैं, और बीच में हम लोगों ने क्या किया हुआ है, यहाँ पर बीच में यहाँ पर हम लोगों ने बिल्कुल छेद कर दिया हुआ है ताकि जो है इस हिस्से से केवल जो है श्वेत प्रकाश की किरण जो हम यहाँ पर बल्ब से दे रहे हैं, ये श्वेत प्रकाश की किरण जो है अंदर जाएगी। और जैसे ही ये अंदर जाएगी तो यहाँ पर क्या रखा हुआ है, टेबल में एक प्रिज्म रखा हुआ है, और आप यहाँ पर एकदम क्लियरली देख सकते हो, एकदम क्लियरली देख सकते हो कि श्वेत प्रकाश की किरण इस प्रिज्म में आई और यहाँ पर क्या हुआ, प्रिज्म के अंदर जो है प्रकाश का अपवर्तन हुआ और अपवर्तन की वजह से ये क्या हो गया, सात रंगों में विभक्त हो गया, जिसको हम प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं और प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं। काफी खूबसूरत सा हम लोगों को दिखाई दे रहा है। और अगर हमारे सामने यहाँ पर कोई स्क्रीन बनी हुई है तो आप लोग देख रहे हो लाल रंग की जो लाइट है वो सबसे कम यहाँ पर जो है मुड़ती है, यहाँ पर जो है इसका विचलन कोण सबसे कम होगा, जबकि जो हमारा यहाँ पर जो वायलेट कलर है इसका जो है विक्षेपण सबसे ज्यादा होगा। और बीच में हमारे सात कलर्स हैं, इंद्रधनुष के सात कलर्स आप देख सकते हो। और बिल्कुल नीचे का जो है हमारा वो हमारा वायलेट है, वायलेट मतलब कि बैंगनी रंग है। बैंगनी के बाद हमारा जो है ऊपर में आप लोग देख सकते हो नीला रंग है, नीले के बाद ग्रीन, येलो, ऑरेंज और रेड, इस तरह से जो है हम लोगों के सात रंग हम लोगों को दिखाई देते हैं। बिल्कुल सात कलर्स हम लोगों के, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रम बोलते हैं। प्रकाश के विक्षेपण की वजह से ये स्पेक्ट्रम हम लोगों को दिखाई दिया। ठीक है, तो ये हम लोगों ने खूबसूरत सा वीडियो देखा और बिल्कुल ये ही इंद्रधनुष है आप लोगों का। तो भाई कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो, जल्दी से सब बच्चे कमेंट करके बताएंगे कि आप लोगों को जानकर कैसा लगा कि ये रंग बिरंगी दुनिया प्रकाश के विक्षेपण की वजह से हम लोगों को कलरफुल दिखाई देती है। अगर प्रकाश का विक्षेपण नहीं होता, अगर आप लोग ये जो है चैप्टर नहीं पढ़ रहे होते, अगर आप प्रिज्म के कॉन्सेप्ट को नहीं समझते, तो आप लोगों को ये कभी समझ में ही नहीं आता कि ये हमारी खूबसूरत सी दुनिया जो है इतनी रंग बिरंगी क्यों दिखाई देती है। और बिल्कुल जो यहाँ पर जो इंद्रधनुष जो हम लोगों को दिखाई देता है, तो जैसे कि यहाँ पर जो हमारी पानी, पानी की जो वर्षा की बूंद है, यहाँ पर ये वर्षा की बूंद जो है बिल्कुल एक प्रिज्म की तरह ही क्या करती है, एक प्रिज्म की तरह ही कार्य करती है। और यहाँ पर भी क्या होता है, श्वेत प्रकाश की जो किरण है, सूर्य के द्वारा जो श्वेत प्रकाश की किरण होती है वो यहाँ आ रही होती है और यहाँ पर आकर के क्या होती है, यहाँ पर एक बार इसका अपवर्तन होता है, दोबारा दूसरी सतह पर पहुंचता है तो दूसरी सतह पर वापस से अपवर्तन होता है। अपवर्तन के बाद ये हम लोगों को इस तरह से जो है यहाँ पर हम लोगों को क्या दिखाई देता है, बिल्कुल सात रंगों में विभक्त हुआ हम लोगों को प्रकाश का विक्षेपण हुआ, सात इंद्रधनुष के कलर दिखाई देते हैं और बहुत सारी पानी की वर्षा की बूंदें होती है। तो याद रखना ये इंद्रधनुष आप लोगों को कब दिखाई देता है, जब बारिश भी हो रही होती है और पीछे से सूर्य अगर निकल जाए, मतलब सूर्य बादल हटेगा तो सूर्य निकलेगा और जैसे ही सूर्य निकलेगा तो जो बारिश की बूंदें हैं तो बारिश की बूंदों पर प्रकाश पड़ेगा। अब सूर्य जो है बादल से ढका रहेगा तो कोई भी प्रकाश नहीं आएगा, तो बादल की मतलब बारिश की बूंदों पर जब आ, बादल मतलब किसी एक हिस्से का बादल हट गया, दूसरे हिस्से में बादल छाए हुए हैं और वहां से बारिश हो रही है, यहां से सूर्य निकल गया, निकल गया सूर्य, यहां से पानी की बूंदों पर पड़ा और खूबसूरत सा हम लोगों को इंद्रधनुष दिखाई दिया। चलो तो भाई किसको किसको मजा आया ये वायुमंडल के बारे में आप लोगों को देख करके, तो बिल्कुल हम यहां से जो है हमारा नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं वायुमंडल का, वायुमंडलीय अपवर्तन के बारे में। तो वायुमंडलीय अपवर्तन कैसे होता है, तो ये हमारा जो वायुमंडलीय अपवर्तन होता है बिल्कुल क्योंकि हमारे वायुमंडल में जो है हर ऊंचाई पर अलग अलग घनत्व पाए जाते हैं, जिसकी वजह से जब प्रकाश की तरंगे, बिल्कुल सूर्य हमारा प्रकाश का स्रोत है, ऊर्जा का स्रोत है, और जो है पृथ्वी में जो प्रकाश आता है तो बिल्कुल वहीं से आता है। तो प्रकाश की तरंगे या किरणें जो होती है क्या होती है, जब सूर्य मतलब पृथ्वी के अंदर प्रवेश करती है, ठीक है। तो ये जो हमारा वायुमंडल है तो इसमें वायुमंडल में ऊपर में बहुत सारे सघन, मतलब कि कहीं पर जो है ज्यादा घनत्व होगा, कहीं पर कम घनत्व होगा, मतलब कि कहना चाहिए कि धूल वगैरह है जो है या फिर जितने भी गैसेस हैं वो बहुत ज्यादा पास पास होंगे तो वो सघन होगा, जहां दूर दूर होंगे वो विरल होगा। तो अलग अलग लेयर्स है, अलग अलग लेयर्स की वजह से वहां पर जाहिर सी बात है सघन से विरल, विरल से सघन, सघन से विरल, विरल से सघन, तो ये सिलसिला चलता रहता है, जिसकी वजह से हम लोगों को वायुमंडल में क्या होता है, अपवर्तन, अ, मतलब वायुमंडल का अपवर्तन हम लोगों को देखने के लिए मिलता है, क्योंकि हर लेयर का अपर, अपवर्तनांक क्या होगा, हर लेयर का अपवर्तनांक अलग अलग होगा, जिसकी वजह से वायुमंडल में क्या होता है, वायुमंडल में अपवर्तन होता है। तो आप लोगों ने देखा होगा इस वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण बहुत सारी चीजें आप लोगों को दिखाई देती है, जिसमें हम लोग जानने वाले हैं कि तारे क्यों टिमटिमाते हैं। तो बिल्कुल हम, हमें जो रात को तारे दिखाई देते हैं वो बिल-, बिल्कुल वायुमंडलीय में, वायुमंडल में होने वाले अपवर्तन की वजह से ही टिमटिमाते हैं। कैसे टिमटिमाते हैं, क्या होता है, ये पूरा कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को सिखाऊंगी। और क्या होता है तारों के टिमटिमाने के अलावा हमको ये भी चीज देखने के लिए मिलती है कि सूर्य जो है, सूर्य जो है अपने मतलब एग्जैक्ट टाइम में सूर्योदय से पहले दो मिनट पहले हम लोगों को सूर्योदय दिखाई देता है। और जब सूरज जो है बिल्कुल सूर्यास्त जब हो जाता है उसके दो मिनट बाद तक भी हम लोगों को पृथ्वी से दिखाई देता है। तो ये बिल्कुल जो है वायुमंडल के अपवर्तन के कारण ही होता है। और बहुत सारी चीजें वायुमंडल के अपवर्तन के, वायुमंडल में अपवर्तन के कारण होती है। तो हम लोग बहुत सारे जो है नेचुरल, अ, फेनोमेनास के बारे में, मतलब जितने भी प्राकृतिक चीजें हैं उन सभी चीजों के बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि तारों का टिमटिमाना कैसे होता है। तो बहुत ही खूबसूरत सा हमारा आसमान होता है और बिल्कुल जब हम बिल्कुल, अ, मतलब, अ, बहुत ही खूबसूरत सा जब माहौल होता है तो क्या होता है, बिल्कुल रात के समय में यूं बैठ लिए, बैठ लिए दोस्तों से बातें कर रहे हैं। अब आजकल क्या कर रहे हैं, फोन में दोस्तों से बातें कर रहे हैं, बतिया रहे हैं। क्यों भाई बतियाते हो कि नहीं? तो बिल्कुल आसमान में तारे देखते हुए बतिया रहे हैं, ठीक है। फिर क्या हुआ, अब जब आसमान में तारे दे-, देखते हुए बतिया रहे हैं तो तारे जो है हम लोगों को टिमटिमाते हुए नजर आ रहे हैं। अब ये तारे टिमटिमा क्यों रहे हैं? तो सबसे पहली बात तो ये हमारे पृथ्वी से बहुत ज्यादा दूर होते हैं। बिल्कुल पृथ्वी से बहुत ज्यादा दूर होने के कारण ये हम लोगों को कैसे दिखाई देते हैं, बहुत ही छोटे-छोटे दिखाई देते हैं। और बिल्कुल इस चीज को हम लोग जो है एकदम प्रैक्टिकली मतलब वीडियो के माध्यम से, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो के माध्यम से देखेंगे। तो आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो है, अम, मतलब जो हमारा आकाश गंगा होता है, जिसमें आ, मतलब बिल्कुल इस आकाश गंगा में आप लोग देख सकते हो, बिल्कुल शुरू से ये वीडियो लगाती हूँ मैं, बिल्कुल ये पीछे कर दिया मैंने। गैलेक्सी है हमारी आकाश गंगा, जिसमें बहुत सारे ग्रह, तारे, नक्षत्र, बहुत सारी चीजें हैं हमारी। तो बिल्कुल ये बीच में हमारा सूर्य होता है, सूर्य भी एक तारा होता है, पर इसके अलावा भी और बहुत सारे तारे होते हैं जो पृथ्वी के, पृथ्वी से बहुत ही ज्यादा दूर होते हैं। पृथ्वी से क्या होते हैं, बहुत ही ज्यादा दूर होते हैं। तो बहुत ज्यादा दूर होने के कारण ये हम लोगों को कैसे दिखाई देते हैं, ये बिल्कुल हम लोगों को बिंदु रूप में दिखाई देते हैं। ये तो हमारा सूर्य हो गया, सूर्य दिखा रहा है आप लोगों को।
और ये जो बाकी तारे हैं वो क्या है, बहुत ही दूर है, तो वो लोग सूर्य जो है बड़ा दिखाई देता है, पर बाकी सब चीज हम लोगों को कैसे दिखाई देते हैं, बिल्कुल हमारी आंखों में छोटे छोटे दिखाई देते हैं। हमारी आंखों में ये तारे जब हम जब देखते हैं तो ये बिल्कुल टिमटिमाते हुए क्यों दिखाई देते हैं, तो इसका कारण ये होता है कि जब मतलब हमारी आंखों में यहाँ पर क्या होता है कि बहुत दूर से जब प्रकाश किरण पड़ती है, मतलब कि तारों की तारे मतलब तारों का जब प्रकाश हमारी आंखों में आता है, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होता है, मतलब बिल्कुल उसकी वजह से मतलब आप लोग बहुत सारी चीजें देख पा रहे हो यहाँ पर कि आ, मतलब काफी सारी चीजें हम लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है, खूबसूरत सी हम लोगों को दुनिया दिखाई दे रही है। ये सारी चीजें वायुमंडल में अपवर्तन का आप लोगों को झलक दिखाई दे रही है, पर हम जो है मेन यहाँ पर तारों के टिमटिमाने के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हम लोगों ने अब, आ, मतलब कि सारा कुछ मानव नेत्र के बारे में भी पढ़ लिया, और तारों का जो टिमटिमाना है, बिल्कुल तारों का जो टिमटिमाना है वो क्या हो गया, वो क्या बता रहे हैं आप लोगों को, आ, तो बेहतर होगा कि हम जो है ये तारों का टिमटिमाना जो है ये होगा क्या, आपका जो वायुमंडल का जो लेयर्स है, है ना, वायुमंडल का जो लेयर्स है वो लेयर्स में अलग अलग वायुमंडल का जो लेयर्स है उस लेयर्स में अलग अलग अपवर्तनांक होता है, जिससे सघन से विरल माध्यम में जो है आप लोगों का प्रकाश प्रवेश करता है और हर बार जो है वो क्या होता है, हर बार अपने रास्ते को बदलता है, जैसे कि प्रिज्म में अपने रास्ते को बदल रहा था, ठीक है, तो वो क्या होता है वा, वापस से रास्ता बदलते हुए बदलते हुए बदलते हुए यहाँ पर मान लो कौन खड़ा है, यहाँ पर मान लो कि शुभम खड़ा हुआ है, तो शुभम के पास आंखों में आता है और आंखों में आता है तो वो एग्जैक्ट जिस पोजिशन पर है उस पोजिशन पर ना दिखाई दे करके क्या होता है, उससे थोड़ा हट करके, है ना, उससे थोड़ा हट करके हम लोगों को जो है एक आ, मतलब कहना चाहिए आभासी प्रतिबिंब दिखाई देता है। क्या दिखाई देता है, आभासी प्रतिबिंब दिखाई देता है। तो बिल्कुल इस वजह से जो हमारे तारे हैं वो हम लोगों को क्या होते हैं, बिल्कुल टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। और यहाँ पर अगर आप लोगों को डायग्राम बनाने के लिए पूछा तारों का टिमटिमाना एग्जाम में आया तो बिल्कुल छोटी सी थ्योरी लिखनी है। देखो इसको इस चैप्टर से बहुत ही आसान सवाल आप लोगों को आने वाले हैं। ये चैप्टर ही बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मजेदार है, बिल्कुल हमारे नेचर के बारे में हम लोगों को बता रहे हैं। तो भाई प्रकृति से तो प्यार सभी को होता है, नेचर के बारे में जानने जानना सभी को अच्छा लगता है। तो बिल्कुल आप लोग जो है इस तरह से आभासी स्थिति का डायग्राम बना सकते हो। इसका एक्चुअल में किरण मार्ग ये है, पर क्योंकि अपने रास्ते से भटक जाता है, जो हम लोगों ने अपवर्तन के बारे में पढ़ा, प्रकाश का अपवर्तन, बिल्कुल उसी की वजह से हम लोगों को तारे जो है टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। जब हम अग्रिम सूर्योदय और विलंब सूर्यास्त की बात करते हैं तो ये क्यों होता है, तो बिल्कुल ये भी प्रकाश के जो है ये बिल्कुल हमारे वायुमंडल में प्रकाश के अपवर्तन की वजह से ही होता है। जैसे कि हम जो है वायुमंडल मतलब ये जो हमारी पृथ्वी है, और बिल्कुल यहाँ पर मैं किसको बिठा देती हूँ, यहाँ पर मान लो कि कोई आकाश बैठा हुआ है, बिल्कुल आकाश में मैंने आकाश को बैठा दिया, तो बिल्कुल वायुमंडल की सतह पर जब बैठा हुआ रहता है, और बिल्कुल आप इमेजिन करो कि मान लो कि आप लोग किसी सी बीच एरिया में हो, मतलब कि समुद्र के किनारे पर कहीं पर बैठे हुए बड़ा ही प्रकृति का आनंद ले रहे हो, एंजॉय कर रहे हो, पूरी फैमिली के साथ, मम्मी पापा के साथ आप ट्रिप पर गए हुए हो, और बिल्कुल समुद्र में बीच के किनारे सुबह सुबह आप जा करके बैठ गए। कई बार होता है ना, हम वहां पर सनसेट या फिर हम लोग सनराइज देखने के लिए जाते हैं, सूर्योदय या सूर्यास्त देखने के लिए जाते हैं, ठीक है। तो वहां पर मान लो कि समुद्र के किनारे बैठे हुए आप देख रहे हो, सूरज उगना शुरू करता है, सूर्योदय शुरू होता है। पर जैसे ही सूर्योदय शुरू होता है तो क्योंकि वहां पर बिल्कुल जो है प्रकाश जो है अपवर्तित होते हुए हमारी आंखों पर आकर के प्रकाश हमारी आंखों पर पड़ती है, तो क्योंकि अपवर्तन के कारण वो अपना जो है विचलन कोण बनाती है और उस कोण की वजह से हम लोगों को यहाँ पर क्या होता है कि जो इसका एक्चुअल मतलब कि इसका असली पोजीशन जो होता है वो होता है बिल्कुल नीचे, पर हम लोगों को जो है ये दिखाई देता है कैसे, थोड़ा ऊपर दिखाई देता है, थोड़ा ऊपर दिखाई देता है। इसका मतलब बिल्कुल दो मिनट पहले, बिल्कुल दो मिनट पहले हम लोगों को क्या दिखाई देता है, दो मिनट पहले हम लोगों को सूर्योदय दिखाई देता है। और इतना खूबसूरत सा सीन होता है, आप सोचो अगर आप समुंदर के किनारे बैठे हो, बड़ा सा समुंदर, और बिल्कुल आप लोगों को जो है सूर्य जो है बिल्कुल समुंदर में मतलब मिलता हुआ, समुंदर से बाहर निकलता हुआ आप लोगों को खूबसूरत सा जो सूर्य है वो सूर्योदय के रूप में हम लोगों को दिखाई देता है। ठीक इसी प्रकार से सनसेट देखने भी बहुत सारे लोग जाते हैं और बिल्कुल बहुत ही खूबसूरत सूर्यास्त होता है। अगर आप इस तरह से बहुत ही मतलब प्राकृतिक जगह पर अगर आप जाओगे, सी बीच किनारे अगर आप जाओगे, तो वहां पर सूर्यास्त देखने का ही एक अपना मजा होता है। और बिल्कुल डूबते समय भी क्या होता है, डूबते समय भी बिल्कुल इसी तरह से मान लो कि जब इधर जैसे सूर्योदय सूर्योदय हो रहा था, अगर मान लो कि मैं आकाश को पलट देती हूँ और इधर क्या हो रहा है, सूर्यास्त हो रहा है, तो बिल्कुल एक्चुअल में सूर्यास्त जो है, एक्चुअल में जो है क्या होता है, सूर्यास्त हो चुका होता है, पर ये हम लोगों को दो मिनट बाद, दो मिनट बाद जो है सूर्य हम लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा, क्योंकि बिल्कुल इसी कारण से प्रकाश के अपवर्तन, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण, जिसकी वजह से यहाँ पर दो और दो मिनट पूरा चार मिनट का लेट हुआ। मतलब कि सूर्य आ, मतलब जो दिन है हमारा बिल्कुल चार मिनट क्या हो जाता है, हमारी आंखों के लिए लेट हो जाता है, केवल और केवल वायुमंडल में अलग अलग ये जो लेयर्स होते हैं उसके अपवर्तन के कारण। तो क्यों भाई आकाश, मजा आया आपको? मजा आया बिल्कुल, इतना खूबसूरत चीज देखने के लिए। देख सकते हो आप लोग बिल्कुल सूर्य सूर्योदय का नजारा या बिल्कुल सूर्यास्त का नजारा भी देख सकते हो। अब यहाँ से जो है बिल्कुल एक नया चीज आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि आप लोग यहाँ पर जो सूर्य की किरण है आप लोग देख पा रहे हो कितनी खूबसूरत यहाँ पर लाइंस आप लोगों को दिखाई दे रही है। बिल्कुल ये कहलाता है क्या, प्रकाश का प्रकीर्णन, ठीक है, क्या कहलाता है ये, प्रकाश का प्रकीर्णन। और ये प्रकाश का प्रकीर्णन कैसे, अभी अभी आप लोगों ने प्रकाश का अपवर्तन पढ़ा, वायुमंडलीय अपवर्तन पढ़ा है ना, प्रिज्म से हम लोगों ने उसको समझा। अब हम लोग यहाँ पर जो है प्रकाश का प्रकीर्णन समझेंगे, जिसमें हम लोगों को टिंडल प्रभाव को भी समझना है। तो बिल्कुल यहाँ पर टिंडल प्रभाव हो रहा है, कहाँ पर छुपा हुआ है इन किरणों के पीछे, बिल्कुल इतने खूबसूरत से नजारे में कहाँ पर छुपा हुआ है उसको बिल्कुल हम निकाल कर लेकर आएंगे और बिल्कुल आपको समझाएंगे। अब यहाँ पर देखो, ये तो और भी खूबसूरत है यार, वाह मैम, ये सनराइज या सनसेट के समय ये खूबसूरत सा नजारा हम लोगों को दिखाई देता है। अब सूर्योदय हम लोगों को जो है सूर्योदय से पहले हम लोगों को सूर्य दिखाई देता है, सूर्यास्त के बाद हम लोग को सूर्य दिखाई देता है।
परंतु यहाँ पर ये पूरा आसमान जो हमेशा नीला रहता है, नीले रहने के बजाय यहाँ पर ये लाल क्यों दिखाई दे रहा है? इसका कारण कौन बताएगा जल्दी से? ये जो कारण मैंने ये जो पूछा आप लोगों को, ये बिल्कुल लाइंस दिख रही है, ये इसका कारण क्या हो सकता है? बिल्कुल जो आसमान पूरा हम लोगों को यहाँ पे लाल दिखाई दे रहा है। इसके अलावा बिल्कुल ये बादल है, बादलों के पीछे आसमान है और आसमान को ढक देते हैं ये बादल, और ये बादल इतने सफेद क्यों दिखाई दे रहे हैं? और ये बादलों के पीछे का जो आसमान है, ये आसमान का रंग हमको नीला क्यों दिखाई देता है? समुद्र का रंग हमको नीला क्यों दिखाई देता है? बिल्कुल ये सब चीज क्यों होता है, क्या कोई बता सकता है? क्या कोई बता सकता है? अगर बता सकता है तो बिल्कुल कमेंट्स के माध्यम से अभी आप लोगों को कमेंट्स करके बताने हैं। कौन बताएगा? चलो कौन बताएगा? तो बेटा ये होता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। कैसे ये सारी घटनाएं जो हैं प्रकाश के प्रकीर्णन की वजह से घटित होती है, इसको हम समझेंगे हमारे अपने इस कॉन्सेप्ट पे जिसको बोलते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन। तो देखो गाइस, अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि वायुमंडल में बहुत सारे लेयर्स होते हैं, कोई सघन होता है, कोई विरल होता है, इतना बात तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पर इतना तो समझ जाओ कि ये यहाँ पर सघन और विरल होता क्यों है, क्योंकि कहीं पर धूल के कण होंगे, कहीं पर नाइट्रोजन के कण होंगे, कहीं पर ऑक्सीजन के कण होंगे, कहीं पर कार्बन डाइऑक्साइड के कण होंगे। तो बिल्कुल इस तरह से मतलब जैसे कि हमारा वायुमंडल है तो बहुत सारे इसमें क्या है, बिल्कुल यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत सारे जो हैं बिल्कुल वायुमंडलीय कण मौजूद होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन कणों में क्या होता है, असमान रूप से परावर्तन होता है, जिसकी वजह से जो आप लोगों ने यहाँ पर देखा, जैसे कि यहाँ पर जो सूर्य की किरण थी, सूर्य की किरण जब सुबह सुबह आ रही है तो बिल्कुल सारे धूल के और जितने भी गैस है सारे कणों को पार करते हुए आ रही है। बहुत सारी चीजें जो है हमारे वायुमंडल में घुली मिली हुई है और इन सबको जब वो पार करती हुई आ रही है तो हर कणों पर यहाँ पर क्या हो रहा है, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारे कणों पर यहाँ पर जो है क्या हो रहा है, प्रकाश का असमान परावर्तन हो रहा है, जिसकी वजह से प्रकाश जो है बिखरा हुआ सा दिखाई दे रहा है। कैसा दिखाई दे रहा है? बिखरा हुआ सा दिखाई दे रहा है। और इस बिखरे हुए से प्रकाश को ही हम बोलते हैं क्या, प्रकाश का प्रकीर्णन। ये जो इफेक्ट प्रकाश की किरणों में जो हो रहा है यही क्या कहलाता है, प्रकाश का प्रकीर्णन कहलाता है। तो बिल्कुल जो हम लोगों ने अभी ये सारी चीजें तो देखी, आकाश नीला दिखाई देना और यहाँ पर जो है बादलों का सफेद दिखाई देना और ये जो है यहाँ पर इस समय में जो है पूरे आसमान का लाल दिखाई देना, ये सब प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। तो I hope कि आप लोगों को प्रकाश का प्रकीर्णन तो समझ में आ ही गया होगा कि वायुमंडल में सूक्ष्म कणों द्वारा प्रकाश की किरणों का जो असमान परिवर्तन है, जिसकी वजह से हम लोगों को क्या मिलता है, प्रकाश के प्रकीर्णन की घटना मिलती है। इसको बोलते हैं अंग्रेजी में स्कैटरिंग ऑफ लाइट, और ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही मजेदार है, जिसकी वजह से हम लोगों को ये खूबसूरत दुनिया दिखाई दे रही है। आसमान नीला, बादल सफेद, और इसके अलावा जो हो गया समुद्र जो है हमारा नीला दिखाई दे रहा है। सबके कारणों को मैं एक एक करके बताऊंगी। और ये जो आ, मतलब प्रकीर्णन है, इस प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण हम लोगों को एक इफेक्ट देखा देखने के लिए मिलता है। और ये जो इफेक्ट, ये जो प्रभाव है, इसका नाम है क्या, टिंडल प्रभाव। तो बिल्कुल जिस तरह से मैंने अभी अभी आप लोगों को बहुत सारे पिक्चर्स दिखाए जहां पर बिल्कुल जो है प्रकाश की किरण जो है बिखरी हुई दिखाई दे रही है, जिसको हम प्रकाश का प्रकीर्णन कह रहे हैं। तो ये जो प्रकाश का प्रकीर्णन है ये किसकी वजह से हो पा रहा है, ये जो प्रकाश का प्रकीर्णन है ये हमें दिखाई दे रहा है टिंडल इफेक्ट के कारण। ठीक है, किसके कारण दिखाई दे रहा है हम लोगों को, टिंडल इफेक्ट के कारण, या फिर इसको हम कहते हैं टिंडल प्रभाव। ठीक है, टिंडल इफेक्ट अंग्रेजी में कहते हैं और हिंदी में कहेंगे टिंडल प्रभाव। और इसको मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छे ढंग से मैं समझाऊंगी, पर एक बार हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि प्रकाश किरण के पुंज का वायुमंडल में विलंबित सूक्ष्म कणों से क्या होता है, परावर्तित होकर के उसका पथ दृश्य हो जाना टिंडल प्रभाव कहलाता है। मतलब कि क्या हो रहा है कि जो प्रकाश किरण की पुंज जो है वहां मतलब कि पृथ्वी पर आ रही है, वायुमंडल से होते हुए आ रही है, और वायुमंडल से सूक्ष्म कणों से जब वो गुजरते हुए आ रही है तो वहां पर क्या हो रहा है, उन कणों पर उनका परावर्तन होने के कारण वो जो है बिखर जा रहा है। जो ये प्रभाव मतलब जिसकी वजह से प्रकाश का प्रकीर्णन कहला रहा है, ये प्रभाव क्या कहलाता है, टिंडल प्रभाव कहलाता है। अब ये टिंडल प्रभाव कैसे होता है, तो इसको आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे कि यहाँ पर हमारे पास सूर्य जो है प्रकाश का हमारा स्रोत है, और ये जो हमारा व्हाइट कलर का हिस्सा है ये पूरा हमारा वायुमंडलीय क्षेत्र है। अब इस वायुमंडलीय क्षेत्र में क्या है, जितने भी ये बैंगनी रंग के कण दिखाई दे रहे हैं ये बहुत सारे सूक्ष्म कण हैं। इन सूक्ष्म कणों में क्या होता है, प्रकाश का जो है हर कणों में यहाँ पर क्या होता है, परावर्तन होता है, जिसकी वजह से क्या होगा, परावर्तन होके यहाँ से, जैसे यहाँ पर देखो इसको लेते हैं, यहाँ पर आया, फिर यहाँ से परावर्तित होकर के यहाँ गया, फिर दूसरे कण पर परावर्तित होकर के यहाँ आया, फिर उसके बाद हम लोग को दिखाई दिया। तो हुआ क्या, ये चारों तरफ बिखर गया प्रकाश जो है क्या हो गया, सीधे सीधे ना देखो ये क्या है, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर सीधे सीधे आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर क्या हो रहा है, सीधे सीधे आ रहा है, पर यहाँ पर क्या हो रहा है, बिखर रहा है, ठीक है। यहाँ पर कौन से किरण बिखर रहे हैं, तो ये मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि जो हम लोगों ने इसके पहले वाले टॉपिक में पढ़ा था, कौन से वाले टॉपिक में, जो हम लोगों ने यहाँ पर ये देखो, ये ये देखते हैं हम, ये प्रिज्म वाले टॉपिक में हम लोगों ने पढ़ा था कि जो हमारा बैंगनी कलर होता है, ठीक है, यहाँ पर जो है अपवर्तन सबसे ज्यादा अधिक होता है, ठीक है, यहाँ पर अपवर्तन सबसे ज्यादा अधिक होता है, तो मतलब इसका क्या हो गया, यहाँ पर इसका झुकाव सबसे ज्यादा अधिक हुआ, तो इसका झुकाव सबसे ज्यादा अधिक हुआ, इसका मतलब अगर यहाँ पर इसके पीछे हम लोग इसको खिसकाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर जो इसका विचलन कोण है, ये विचलन कोण भी सबसे अधिक होगा, ठीक है, विचलन कोण अधिक है, इसका मतलब क्या होगा कि इसका जो तरंग दैर्ध्य है, ठीक है, यहां पर जो इसका तरंग दैर्ध्य है, जो प्रकाश के प्रकाश के विक्षेपण के कारण हम लोगों को मिल रहा है, ठीक है, यहां पर इसका तरंग दैर्ध्य, इसका तरंग दैर्ध्य जो है क्या होगा, सबसे कम तरंग दैर्ध्य का होगा। क्या होगा, यहां पर इसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगा, ठीक है, कम तरंग दैर्ध्य, जबकि जो हमारा लाल प्रकाश रंग है, ठीक है, लाल कलर का जो हमारा प्रकाश रंग है, इसका हमारा जो तरंग दैर्ध्य है ये क्या होगा हमारा, इसका जो तरंग दैर्ध्य है अधिक तरंग दैर्ध्य होगा, ठीक है। तो जो यहाँ पर सबसे कम तरंग दैर्ध्य है, तो उसकी वजह से क्या हो रहा है कि वो जो है यहाँ पर, यहाँ पर आप लोग इस डायग्राम में देखो कि वो जो है क्या हो रहा है, शॉर्ट वेवलेंथ मतलब कि कम तरंग दैर्ध्य की जो प्रकाश किरण है, आ, मतलब विक्षेपण हुआ, प्रकाश के विक्षेपण के बाद हम लोग यहाँ पर प्रकाश का प्रकीर्णन पढ़ रहे हैं। देखो नाम बहुत कॉम्प्लिकेटेड है तो मे भी हो सकता है आप लोगों को कंफ्यूजन हो, तो एक बार मैं आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पर लिख करके दिखा देती हूँ। देखो सबसे पहले हम लोगों के पास क्या थी, श्वेत प्रकाश, ठीक है, ये जो श्वेत प्रकाश है यहाँ पर प्रकाश के विक्षेपण की वजह से, किसकी वजह से, प्रकाश के विक्षेपण की वजह से क्या हुई, सात रंगों में विभक्त हुई। सात रंगों में जब ये विभक्त हुई, ठीक है, सेवन कलर में यहाँ पर जब विभक्त हुई तो सबके अलग अलग जो है यहाँ पर विचलन कोण है और यहाँ पर सबका अलग अलग क्या है, तरंग दैर्ध्य है, ठीक है। तो परीक्षा में पूछा जाता है कि किसका विचलन कोण ज्यादा है, किसका कम है, किसका तरंग दैर्ध्य ज्यादा है, किसका कम है, आ, कौन किसका अपवर्तन कम होता है, किसका अपवर्तन ज्यादा होता है वहां पर जब प्रिज्म के अंदर घुसता है, तो ये सारी चीजें आप लोगों को समझनी है। तो प्रिज्म तो हम लोगों ने समझने के लिए देखा था, पर यहाँ पर हर कणों में वही चीज घटनाएं घट रही है, ठीक है। प्रकाश के विक्षेपण के बाद जब ये सात रंगों में विभक्त हुई, ठीक है, तो इन रंगों का क्या हो रहा है, इन सेवन कलर्स का यहां पर क्या हो रहा है, इन सेवन कलर का जो हमारे सूक्ष्म कण है, ठीक है, इन सूक्ष्म कणों में हमारा हो रहा है प्रकीर्णन। क्या हो रहा है, प्रकाश का प्रकीर्णन। और ये प्रकाश का प्रकीर्णन जो कहलाता है, ये प्रकीर्णन हम लोगों को क्यों देखने के लिए मिलता है, तो ये प्रकीर्णन हम लोगों को टिंडल प्रभाव की वजह से मिलता है, टिंडल प्रभाव के वजह से हम लोगों को देखने के लिए मिलता है। तो इस टिंडल प्रभाव को हम लोग ही यहाँ पर समझ रहे हैं कि यहाँ पर जो हमारा ये बैंगनी कलर का जो बना हुआ है, ये सबसे कम तरंग दैर्ध्य का जो है रंग होता है, सबसे कम तरंग दैर्ध्य का रंग होता है। कम तरंग दैर्ध्य की रंग होने की वजह से क्या होता है, ये जो है मतलब कि काफी लेट से, है ना, जाहिर सी बात है कि, अ, मतलब कि आप लोगों ने देखा था वहां पर प्रिज्म वाले में ये, अ, पर्पल कलर था, ये रेड कलर था, तो ये क्या है कि काफी लेट से सबसे आखिरी में हम लोगों को यहाँ पर मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि यहाँ पर जो है इसका बिल्कुल जो है इसमें सबसे ज्यादा जो है आप लोगों को टिंडल प्रभाव देखने के लिए मिलने, मिल, मिलेंगे यहाँ पर, मतलब ये सबसे ज्यादा बिखरेगा, सबसे ज्यादा बिखरेगा, जिसका कम तरंग दैर्ध्य होगा वो सबसे ज्यादा बिखरेगा। जबकि यहाँ पर हमारा जो रेड कलर होता है, आप लोग देख पा रहे हो कि जो हमारा रेड कलर होता है इसका तरंग दैर्ध्य क्या होता है, इसका तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होता है, इसका विचलन कोण सबसे ज्यादा कम है, है ना। प्रकाश के विक्षेपण में हम लोगों ने देखा था कि इसका विचलन कोण सबसे ज्यादा कम था, जिसकी वजह से इसका तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा है, इसलिए ये बहुत ही जल्दी हमारे तक के पहुंच जाता है, बहुत ही जल्दी हमारे तक के पहुंच जाता है। पर यह पहुंचता तो जल्दी है, पर बिखरता कौन है आसमान में यहाँ पर, जो हम लोगों का कम तरंग दैर्ध्य का क्या है, जो हमारा कम तरंग दैर्ध्य का, मतलब जिसका तरंग दैर्ध्य क्या है, छोटा है, तो छोटा तरंग दैर्ध्य का जो कलर है, तरंग दैर्ध्य है ना, तरंग दैर्ध्य का जो कलर है वो जो है बिल्कुल इस टिंडल प्रभाव के वजह से क्या हो जाता है, बिल्कुल बिखर जाता है, ठीक है। अब ये जब बिखर गया तो बिखरने की वजह से क्या हुआ कि ये जो सूर्य की किरणें हैं हम लोगों को, बिल्कुल सूर्य की किरणें आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, ये बिल्कुल हम लोगों को बिखरी हुई दिखाई दे रही है। इसी तरीके से मान लो कि कहीं पर मान लो कि यहाँ पर आग जलती हुई होती है, मान लो कि यहाँ पर फायर बॉर्न होता है ना, यहाँ पर मतलब बोन फायर, बिल्कुल इस तरीके से मान लो कि क्या होता है, इस तरीके से मान लो कि यहाँ पर आग जल रही होती है, ठीक है। तो आग की चिंगारी के पीछे की चीजें भी आप लोगों को क्या होती है, बिल्कुल हिलती हुई दिखाई देती है, बिल्कुल हिलती हुई दिखाई देती है, क्योंकि यहाँ पर भी क्या देखा जाता है, टिंडल प्रभाव देखा जाता है। और ये जो सूर्य की किरणें है यहाँ पर भी सब प्रकाश आप लोगों को पूरा बिखरा हुआ दिखाई देता है, यहाँ पर भी क्या हो रहा है, टिंडल प्रभाव हो रहा है। बिल्कुल ये आसमान का रंग नीला दिखाई देता है आप लोगों को, ये भी जो है आप लोगों के प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही दिखाई देता है, क्योंकि क्या हो रहा है, जब प्रकाश का प्रकीर्णन हो रहा है तो इस फोटो में जब आप लोगों ने देखा कि जो सबसे छोटा तरंग दैर्ध्य होता है वो किसका होता है, बैंगनी कलर का, और जो हमारा बैंगनी के बाद क्या कलर होता है, हमारा नीला कलर होता है। तो इन दोनों को मिला करके क्या कलर बनता है, आसमानी कलर बनता है। इन दोनों के मिला करके क्या बनता है, आसमानी कलर बनता है, मतलब स्काई ब्लू कलर, जिसकी वजह से हमारा ये जो पूरा आसमान है वो जो है फीके नीले कलर का दिखाई देता है, जिसको हम क्या कहते हैं, आसमानी कलर बोलते हैं। तो बहुत ही मजेदार चीज है ये प्रकृति जो इतनी खूबसूरत दिखाई देती है, वो सारा का सारा जो है हमारे साइंस, हमारे फिजिक्स के इफेक्ट की वजह से ही दिखाई देती है। और बिल्कुल ये हमारा जो फिजिक्स है वही हमारी इस दुनिया को क्या बनाता है, रंग बिरंगा और खूबसूरत बनाता है, ठीक है। बिल्कुल यही चीज मैंने आप लोगों को समझाया, यहाँ पर डायग्राम के माध्यम से आप लोग देख पा रहे हो कि हमारा ये अर्थ है, हमारा ये अर्थ है। सूर्य की प्रकाश किरण हमारे यहाँ पर जो हमारा जो पृथ्वी है उसके जो सतह है इस सतह पर आ रही है। बहुत सारा यहाँ पर जो है वायुमंडलीय कण, वायुमंडल में सूक्ष्म कण मौजूद है, जिसकी वजह से ये क्या कर रही है, फैल रही है। और फैलने में सबसे ज्यादा कौन फैलती है, जिसका तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा कम होता है। तो हमारा बैंगनी और नीले कलर का तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा कम होता है, जिसकी वजह से आ, मतलब बाकी कलर तो बिखरते नहीं है, पर सबसे ज्यादा नीला और बैंगनी कलर बिखर जाता है। क्या होता है, सबसे ज्यादा नीला और बैंगनी कलर बिखर जाता है और नीला और बैंगनी कलर बिखरने के कारण ये हम लोगों को पूरा पूरा नीला दिखाई देता है। और समुद्र की अगर हम बात करें तो समंदर का रंग नीला क्यों दिखाई देता है, तो बेटा समुंदर का रंग नीला हम लोगों को बस इसीलिए दिखाई देता है कि वहां पर भी क्या होता है, टिंडल प्रभाव देखने के लिए मिलता है, प्रकाश का प्रकीर्णन होता है। सबसे कम तरंग दैर्ध्य की जो आ, मतलब सबसे कम तरंग दैर्ध्य का जो प्रकाश किरण है, स्पेक्ट्रम है, आ, नीला और बैंगनी कलर का जो क्या होता है उसमें सबसे ज्यादा टिंडल प्रभाव देखने के लिए मिलता है, प्रकीर्णन सबसे ज्यादा देखने के लिए मिलता है। इस वजह से क्या होता है, चारों तरफ बिखर जाता है और हमारी आंखों में आसमान और समंदर का पानी दोनों ही क्या दिखाई देता है, नीला, क्योंकि ये एकदम आ, मतलब विशाल काय है ना, विशाल रूप में है, इसीलिए हमको नीला दिखाई देता है। ठीक है, अब जैसे कि अगर हम बादलों की बात करें, यहाँ पर जो हम बादल सफेद क्यों दिखाई देते हैं, तो आप लोगों को मैं बताना चाहूंगी कि ये जो हमारे बादल है ना, वायुमंडल से काफी ज्यादा नीचे होते हैं। अगर आप पहाड़ी एरिया में जाओगे कभी, जैसे कि मान लो आप केदारनाथ, मनाली या फिर अमरनाथ या वैष्णो देवी, इस तरह के पहाड़ी एरिया में आप कभी जाओगे ना, तो बिल्कुल आप लोगों को क्या है, बादल काफी नीचे दिखाई देंगे। ठीक है, काफी ज्यादा नीचे दिखाई देंगे। तो मतलब कि क्योंकि मतलब फिर यहाँ पर क्या होता है कि बिल्कुल ये तो काफी ज्यादा पास में होते हैं, नीले होते हैं और बिल्कुल सूक्ष्म कणों का ये झुंड होता है। और यहाँ पर जो है आ, मतलब प्रकाश का आ, मतलब प्रकाश जो है बिल्कुल ए, मतलब कहना चाहिए कि श्वेत प्रकाश के रूप में हम लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रही है। इसी वजह से आप लोगों का ये आसमान जो है वो नीला दिखाई दे रहा है। जबकि इस तरह से जब शाम का समय होता है, सनसेट का टाइम होता है, काफी ज्यादा शाम को है ना, या काफी ज्यादा सुबह, तो बिल्कुल जो हमारा आसमान है लाल रंग का दिखाई देता है। तो ये आसमान लाल रंग का इसलिए दिखाई देता है क्योंकि सूर्योदय के समय और सूर्यास्त के समय, जैसे कि मान लो कि ये क्या है, ये मतलब कि ये जो है मान लो कि क्या है, हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी है और इस समय में क्या होता है, ये जो सूर्य है हमारा आ, मतलब कि जैसे दिन के समय में ना ये पृथ्वी के थोड़ा पास होता है, पर जब सूर्यास्त होते रहता है या आ, मतलब सूर्योदय होते रहता है तो आप लोगों को पता है कि पृथ्वी जो है इस तरह से दीर्घवृत्ताकार का कक्षा में क्या कर रहा है, सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहा होता है, घूर्णन गति भी कर रहा होता है, चौबीस घंटे में घूर्णन गति करता है। तो असल में हम लोगों का मतलब सूर्य उदय और सूर्य अस्त तो होता नहीं है असल में, मतलब फिजिक्स में होता क्या है, फिजिक्स के अनुसार आपकी पृथ्वी जो है गोल गोल घूमती है, तो मतलब जिधर का हिस्सा जो है आपके सूर्य की तरफ होता है, ठीक है, उधर के हिस्से में क्या होता है, दिन होता है, और जिधर पीछे के हिस्से में क्या होता है, रात होता है। तो इसीलिए आप लोगों को पता है कि जब हमारे देश में अगर दिन है तो आप अगर अमेरिका की बात करोगे या किसी दूर दूर देश की बात करोगे तो वहां पर उस समय में अगर हमारे हमारे यहाँ दिन है तो उनके यहाँ रात होगी, उनके यहाँ दिन होगा तो हमारे यहाँ रात होगा, तो इसी वजह से होता है। और मतलब कि जहां पर भी हो, दिन रात जहां पर भी हो, ठीक है, जिस भी समय में मतलब कि यहाँ पर दिन की जब शुरुआत होती है या जब शाम ढलती है तो उस वक्त में ये जो हमारी पृथ्वी है वो सूर्य से दूर होती है, सूर्य से दूर होती है, ठीक है। तो सूर्य से दूरी होने के कारण, ज्यादा दूरी होने के कारण, मतलब सूर्य की दूरी जो है हमारी पृथ्वी से ज्यादा होने की वजह से क्या होता है कि जो कम दर तरंग दैर्ध्य की प्रकाश किरणें हैं, जैसे कि बैंगनी कलर या फिर नीला कलर, वो जो है ना हमारी पृथ्वी तक पहुंच ही नहीं पाता। और अगर हम लाल रंग की बात करें, ठीक है, तो लाल रंग का जो प्रकाश का तरंग दैर्ध्य है, लाल रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य क्या होता है, सबसे अधिक होता है। लाल रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होने के कारण शाम के समय में, मतलब जब दिन ढल रहा होता है या दिन की शुरुआत हो रही होती है, सूर्य पृथ्वी से जब काफी डिस्टेंस में होता है, काफी दूरी में होता है, तो सबसे ज्यादा तरंग दैर्ध्य की किरणें ही हमारी आंखों तक के वायुमंडल से होते हुए पहुंच पाती है। इस वजह से वहां पर केवल और केवल कौन सा कलर बिखर पाता है, लाल रंग बिखर पाता है, मतलब कि लाल रंग का हम लोगों को प्रकीर्णन वहां पर दिखाई देता है, ठीक है। तो आज हम लोगों ने जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जाना कि हमारा जो यहाँ पर आ, मतलब सनसेट और सनराइज के टाइम में, सूर्योदय और सूर्यास्त के टाइम में लाल रंग का क्यों दिखाई देता है, या फिर इस तरह से मतलब कि प्रकाश जो है बिखरता क्यों है, तो बिल्कुल टिंडल प्रभाव के कारण बिखरता है, और और बहुत सारी चीजें आज हम लोगों ने जानी, ठीक है। और मैं इस टिंडल इफेक्ट को आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से एक्सपेरिमेंटल तरीके से आप लोगों को यहाँ पर दिखाना चाहूंगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि तीन जो है ग्लास लिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर हम लोग जो है टिंडल प्रभाव को जो है प्रैक्टिकल करके यहाँ पर प्रैक्टिकल वीडियो के माध्यम से हम लोग यहाँ पर समझेंगे। तो बिल्कुल जो यहाँ पर हम लोगों ने ग्लास लिया, इसमें हम क्या कर रहे हैं, इस ग्लास में हम लोगों ने पानी लिया है और यहाँ पर हम लोग जो है लेजर लाइट ले रहे हैं और लेजर लाइट को, प्रकाश की किरण को यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, पानी के माध्यम से जो है जब भेज रहे हैं तो वहां पर हम लोगों को प्रकाश का प्रकीर्णन दिखाई देगा। तीन जार हम लोगों ने लिया है, तो पहले जार में हम लोगों ने जो है सामान्य तीनों जार में फिलहाल हम लोगों ने अभी सामान्य पानी लिया है, डिस्टल वाटर कह रहे हैं। और ये जो सेकेंड जार है ना, इसमें हम लोग थोड़ा शक्कर मिला रहे हैं और इस तीसरे वाले में थोड़ा सा दूध मिला रहे हैं हल्का सा, तो ये मिल्की वाटर है हमारा और ये शक्कर घुला हुआ है। अब हम एक एक करके सारे में लेजर लाइट को जो है पास कराएंगे, तो आप लोग देख सकते हो कि जब हम लोग यहाँ पर जो है इस पानी में लेजर लाइट को पास करा रहे हैं, ठीक है, तो पानी में जब लेजर लाइट को पास करा रहे हैं तो आप लोग देख पा रहे हो कि किस तरीके से हम लोगों को लाइट यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब हम लोगों ने सेकंड वाले में क्या शुगर डाला था, मतलब कि शक्कर घोला था, ठीक है। तो अब यहाँ पर केवल और केवल पानी का नहीं है कण, यहाँ पर केवल शक्कर घुला हुआ है, यहाँ पर है ना, शक्कर घुला हुआ है।
अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो देखो लेजर लाइट कैसी दिखाई, बीच में आप लोगों को दिखाई नहीं दे रही है, सीधा सीधा जो है पास होकर के दिखाई दे रही है। अब मिल्की वाटर में देखेंगे, ठीक है, तो मिल्की वाटर में दूध, मिल्क के कण मतलब दूध के कण यहाँ पर मिले हुए हैं। अब जब हम लोग यहाँ पर लाइट को पास कराते हैं तो देखो पूरा हम लोगों को लाइट जो है वो पास होते हुए दिखाई दे रही है। तो यह बिल्कुल प्रैक्टिकल मैंने आप लोगों को यहाँ पर वीडियो के माध्यम से दिखाया कि किस तरह से आप लोगों को दिखाई दिया। अब इसको और डिटेल में समझते हैं एक एक करके, तो थोड़ा जूम करके देखते हैं। जूम करके हम यहाँ पर देख रहे हैं, सबसे पहले जहां पर हम लोगों ने प्लेन डिस्टिल वाटर लिया था तो उसके अंदर ये जो सूक्ष्म कण मौजूद थे, तो यहां पर आप लोग देख सकते हो कि पूरा एकदम तरीके से दिखाई देगा, क्योंकि पानी जो है यहाँ पर लेजर लाइट को आसानी से पास होने दे रहा है, ठीक है, आसानी से पास होने दे रहा है। अब जब मैंने सेकंड वाले जार में यहाँ पर शुद्ध पानी में जब शक्कर मिला दिया था तो यहाँ पर शक्कर के कण मौजूद थे, तो शक्कर कण मौजूद होने के कारण ये सघन माध्यम हो गया था। कैसा माध्यम हो गया था? सघन माध्यम। अब इस सघन माध्यम में जब हम लोग क्या कराएंगे, यहां पर लेजर लाइट से जब हम लोग यहां पर प्रकाश की किरण पास करवाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर प्रकाश की किरण जो है ना वो क्लियरली दिखाई नहीं देगी। यहाँ पर आ, मतलब क्यों नहीं दिखाई देगी? क्योंकि ये सघन माध्यम है और सघन माध्यम में क्या हो जाती है, वो पूरी की पूरी बिखर जाती है और बिखर जाने के कारण यहाँ पर जो है हम लोगों को आ, मतलब बहुत ज्यादा क्लियर विजिबिलिटी नहीं होगा, ठीक है, अब क्लियर हम लोगों को दिखाई नहीं देगा। और ये हम लोग तीसरा ठीक मिल्क के साथ जब हम लोग करते हैं तो मिल्क के साथ भी ऐसा ही होता है, मतलब जितना क्लियर हम लोगों को पहले पानी वाले में दिखाई दे रहा था, ठीक है, उतना हम लोगों को शुगर वाले में तो दिखाई देगा ही नहीं, और मिल्क वाले में तो जो है थोड़ा बहुत हम लोगों को क्या होगा, थोड़ा बहुत हम लोगों को वहां पर दिखाई देगा। तो ओवरऑल हम लोगों ने टिंडल प्रभाव को देखा कि मान लो कि जैसे कि यहाँ पर जो आ, क्या हो रहा है, यहाँ पर जैसे जैसे जो है जो हम लोगों ने आ, तरल पदार्थ जो लिया है, हम लोगों ने क्या लिया है, जो हम लोगों ने तरल पदार्थ लिया है, तो उस तरल पदार्थ के कारण क्या हो रहा है, बिल्कुल उस तरल पदार्थ के कारण जो है वहां पर जो प्रभाव है वो बदल जा रहा है, ठीक है। तो इसी तरीके से आ, मतलब दूरी बदलने पर, दूरी बदलने पर या तो फिर जो माध्यम है, माध्यम बदलने पर वहां पर जो है सारे जो आ, मतलब प्रकीर्णन के प्रभाव हैं वो सारे बदले हुए देखे जा रहे हैं। तो बिल्कुल आज हम लोगों ने पूरा जो है आ, बहुत सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ी, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीजें हम लोगों ने पढ़ा, पूरा रंगबिरंगा संसार, ये सब सब कुछ हम लोगों ने जो है बिल्कुल देख लिया। तारों का टिमटिमाना, इंद्रधनुष, प्रिज्म में हम लोगों ने जो है प्रिज्म में अपवर्तन हम लोगों ने देखा, प्रकाश का विक्षेपण, प्रकाश का प्रकीर्णन, मानव नेत्र, और उसके अलावा हम लोगों ने दृष्टि दोष, दृष्टि दोष के संशोधन, बहुत सारी चीजें हम लोगों ने देखी। बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से हम लोगों ने इस चैप्टर को एक ही सेशन में, एक ही ONE SHOT में हम लोगों ने पूरा किया है, ठीक है। और इसके बाद हम लोग कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कर लेते हैं, ट्राई कर लेते हैं कि जो आपको मैंने पढ़ाया वो आप लोगों को समझ में आया कि नहीं। और इसी तरीके से और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आप लोग को देखना है। हम यहाँ पर जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो कर रहे हैं, पर अभी अभी जो हम लोगों ने प्रकाश का प्रकीर्णन पढ़ा है तो वहां पर जैसे कि हम लोगों ने आ, मतलब हम बहुत सारी जगह हम रेड लाइट का इस्तेमाल करते हैं और बहुत अलग अलग कलर का लाइट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह से आप लोगों को अपने चारों तरफ इन सारी चीजों को ऑब्जर्व करना है, समझना है कि क्या साइंस क्या फिजिक्स वहां पे लग रहा है, ठीक है। तो चलो करते हैं हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की थोड़ी प्रैक्टिस कर लेते हैं, कुछ एमसीक्यूज। तो आप लोगों के सामने पहला सवाल है यहाँ पर कि जो श्वेत प्रकाश होता है, श्वेत प्रकाश में कितने वर्ण रंग होते हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने प्रिज्म का अपवर्तन, जिसमें हम लोगों ने प्रकाश का विक्षेपण देखा था, तो जब प्रकाश का विक्षेपण हो रहा था तो कितने कलर थे? तीन, चार, पांच, सात। जल्दी से कमेंट्स के माध्यम से सारे बच्चे कमेंट्स के माध्यम से आंसर करेंगे, फटाफट सारे बच्चे आंसर करेंगे। ए बी सी डी कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? जी हाँ बिल्कुल, यहां पर डी ऑप्शन करेक्ट है। तो हम लोगों को जो है श्वेत प्रकाश जो है कितने कलर्स में दिखाई दे रहे थे? श्वेत प्रकाश जो है हम लोगों को जो है लाल के बाद पीला, हरा, नीला और बैंगनी, इस तरह से जो है हम लोगों को सात कलर्स जो है दिखाई दे रहे थे। बिल्कुल सात कलर दिखाई दे रहे थे, जिसमें लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है और बैंगनी का तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा कम होता है। और यहाँ पर लाल रंग का जो विचलन कोण और आपका बैंगनी रंग का जो विचलन कोण है, ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में आते हैं। तो जस्ट मैं आप लोगों को एक जो है बता रही हूं कि किस तरह से आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस प्रिपेयर करने हैं। मानव नेत्र किसकी तरह कार्य करता है, तो ये दूसरा सवाल है आप लोगों के सामने कि हमारा मानव नेत्र किसकी तरह कार्य करता है, दूरबीन की तरह, सूक्ष्मदर्शी की तरह, कैमरे की तरह, या इनमें से सभी? किसकी तरह? भाई दूरबीन आप लोगों ने देखा था, दूर की वस्तुओं को देखने के लिए हम दूरबीन का इस्तेमाल करते हैं। सूक्ष्मदर्शी जब आप लोग थोड़े बड़े हो गए, अगर आप बायो सब्जेक्ट लोगे तो वहां पर आप लोगों को बिल्कुल छोटे छोटे सूक्ष्म चीजों को दिखाने के लिए सूक्ष्मदर्शी का जो है इस्तेमाल कराया जाएगा। कैमरे की तरह, तो जल्दी से बताओ, बहुत ही आसान सा सवाल है और बिल्कुल शुरुआत, लेक्चर के शुरुआत में मैंने आप लोगों को बताया था। अगर आप लोगों ने ध्यान से इस लेक्चर को सुना है तो जल्दी से कमेंट करके आंसर बताएंगे फटाफट। ओके ओके ओके, तो बिल्कुल हाँ सही आंसर है कैमरे की तरह जो है हमारा मानव नेत्र कार्य करता है। और कहा जाए तो मानव नेत्र के कार्य विधि को ही देख करके कैमरे का आविष्कार किया गया है, ठीक है। तो मतलब एक्चुअल में तो कैमरा मानव नेत्र की तरह कार्य करता है, ठीक है। चलो वेरी गुड। तो हम अपने अगले सवाल पर आ जाते हैं। तो अगला, अगले स्लाइड में आप लोगों को मैं यहाँ पे दो सवाल लेकर के आई हूँ, एक एक करके हम सवालों को करेंगे। तो ऊपर का जो सवाल है सबसे पहले, प्रिज्म से गुजरने पर सूर्य के प्रकाश की किरणें विभिन्न वर्गों में बट जाती है, क्यों? क्यों बट जाती है? प्रिज्म से गुजरने पर सूर्य के प्रकाश की किरणें विभिन्न भागों में बट जाती है, क्यों बटती है? जल्दी से बताओ भाई, मैंने आप लोगों को सारा कुछ पढ़ाया है, जल्दी आंसर बताएंगे। क्या है पहला ऑप्शन? प्रिज्म की दो सतहों पर किरणों का अपवर्तन होता है, क्या ये आएगा? सेकंड ऑप्शन है प्रिज्म की दो सतहों पर किरणों का विचलन होता है, क्या ये आंसर हो सकता है? विचलन। तो यहाँ पर प्रकाश किरणें विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, तो भाई विद्युत चुंबकीय तरंगे तो अभी हम लोग फिलहाल नहीं जानते हैं, है कि नहीं। विभिन्न रंगों की किरणों का विचलन भिन्न भिन्न होता है।
ठीक है, तो यहाँ पर किसके कारण होता है? तो हम लोगों ने तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अपवर्तन और विचलन कोण के बारे में देखा है। तो हाँ भाई, ये बात तो सही है कि दो सतहों पर अपवर्तन होता है, पर इसकी वजह से विभिन्न भागों पर नहीं बढ़ते हैं। ठीक है, किसकी वजह से बढ़ते हैं? तो बिल्कुल सबका विचलन कोण अलग अलग होता है और विचलन कोण अलग अलग होने की वजह से जो श्वेत प्रकाश की किरण जो है प्रिज्म में प्रवेश करती है तो वहां पर क्या होती है, सात रंगों में जो है, सात रंगों में विभक्त हो जाती है। ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रकाश का विक्षेपण बोलते हैं, क्योंकि सबका जो विचलन कोण हम लोगों ने पढ़ा था, है ना, एंगल ऑफ डिस्पर्शन, ठीक है, ये विचलन कोण सभी कलर का अलग अलग होता है, जिसकी वजह से वो सात रंगों में विभक्त हो जाता है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जल्दी से सभी बच्चे, समझ में आया कि नहीं, सभी को क्लियर है कि नहीं? वेरी गुड, बहुत अच्छी बात। नेक्स्ट सवाल में हम आ जाते हैं। अगला सवाल है, जो नेत्र जो नेत्र निकट की वस्तु को साफ साफ नहीं देख सकता है उस नेत्र में कौन सा रोग होता है? जल्दी से बताओ, पास की वस्तु को कौन नहीं देख पाता है? जल्दी जल्दी फटाफट आंसर करेंगे। आ गए आंसर सभी बच्चों के? निकट दृष्टि दोष कि दूर दृष्टि दोष, क्या आएगा? तो निकट की वस्तु को अगर साफ साफ नहीं देख सकते हैं तो इसका मतलब होता है कि वहां उस आदमी को क्या है, दूर दृष्टि दोष है। ठीक है, मैंने कहा था उल्टा चल रहा है, यहाँ पर उल्टा चल रहा है। निकट दृष्टि दोष मतलब कि निकट दृष्टि दोष मतलब साफ की वस्तु साफ दिखाई दे रही है, दूर की नहीं दिखाई दे रही है। और दूर दृष्टि दोष मतलब कि दूर की वस्तु साफ, दूर की वस्तु साफ दिखाई दे रही है, पास की वस्तु साफ नहीं दिखाई दे रही है। चलो भाई, हम अपने अगले सवाल पर आ जाते हैं कि टिंडल प्रभाव प्रकाश के किस परिघटना को प्रदर्शित करता है? कौन सी घटना दिखाता है? प्रकीर्णन दिखाता है, अपवर्तन दिखाता है, विक्षेपण दिखाता है, क्या दिखाता है? क्या दिखाता है? बिखरना। प्रकीर्णन का मतलब क्या होता है? बिखरना। तो बिल्कुल टिंडल प्रभाव जो है प्रकाश के प्रकीर्णन को दिखाता है। प्रकीर्णन का मतलब क्या होता है? बिखरना। और यहाँ पर जो है अलग अलग तरंग दैर्ध्य होने की वजह से, अलग अलग विचलन कोण होने की वजह से अलग अलग तरंग दैर्ध्य होता है। और अलग अलग तरंग दैर्ध्य होने की वजह से क्या होते हैं कि आ, मतलब जब कम तरंग दैर्ध्य और ज्यादा तरंग दैर्ध्य के हिसाब से जो है जो तरंग दैर्ध्य का रंग जो है बिखरता है हम लोगों को प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, उस रंग के बिखरने के कारण हम लोगों को जो है उस कलर की चीजें हम लोगों को दिखाई देती है। ठीक है, तो बस यहीं तक था हमारा आज का ये ONE SHOT. हम लोगों ने इसमें जो है पूरा किया, सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ ली है मानव नेत्र और रंगबिरंगा संसार से संबंधित। अगर कोई भी आप लोगों को डाउट है तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से मुझे डाउट पूछ सकते हैं। बिल्कुल आपके कमेंट्स का रिप्लाई आप लोगों को मिलेगा। तो बिल्कुल आप बेहिचक सारे बच्चे जिनको भी डाउट है कमेंट के माध्यम से अपना डाउट पूछते रहिए। और बिल्कुल अगर कोई बच्चे मुझे कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी या फिर मेल आईडी के माध्यम से आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं और मेरे स्टडी चैनल टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। ओके गाइस, तो हम मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए बाय बच्चों।